अब मैं टीचिंग भी करता हूँ, मैं जो हूँ वो लॉयर भी हूँ, मैं सोशल एक्टिविस्ट भी हूँ, तो मेरे साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं।
हम्म हम्म
अब आज को मरने से बचा लो, ऐसे बहुत से मेरी ज़िंदगी में वाक़यात हुए हैं जिसमें बहुत सारे लोग बच गए हैं, तो वो इस वजह से कि मेरे टाइमली रिस्पॉन्ड करने से वो बच गए।
हम्म
अगर मैं टाइमली रिस्पॉन्ड नहीं करता तो शायद वो मारे जाते।
हम्म।
कोई भी मैटर हो, किसी का कोई भी मैटर हो, बल्कि यहाँ तक कि अस्पताल में बिस्तर भी नहीं मिल रहा होता तो भी वो मैटर दिखा दें।
एनीथिंग।
हमने कटाई है इतने बड़े बड़े लोगों की FIR है जिनके बारे में बहुत ज़्यादा कुछ मशहूर है, उनको मैं
हम्म
हम्म।
यहाँ डिस्क्लोज नहीं कर सकता। इनके बारे में बहुत ज़्यादा कुछ मशहूर है कि वो आपकी गाड़ी में बम लगा के गाड़ी भी उड़ा दें आपकी। कि कराची के अंदर किसका होल्ड था और कौन करता था ये सबको पता था, सही है, तुम्हें भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता था, जिनका होल्ड था वो करते थे।
हम्म। भत्ते की पर्ची नहीं दी।
भत्ते की पर्ची आ गई, फितरे की पर्ची आ गई, ये आ गई, नहीं आ गई। और भी आपकी आर्मी वाला गाड़ी रोक ले, आप बोल के दिखा दो कि मैं कौन हूँ, सीधे हाथ का करारा थप्पड़ आपके मुंह पे रसीद करेगा और बोलेगा बैठ
मैं कौन?
रेंजर्स रोक ले।
जाओ, मुर्गा बन के यहीं पे खड़े हो जाओ तुम जो भी हो, सही है।
रेंजर्स वाले से भी नहीं कर सकते आप।
तो तुम लोग चाह रहे हो कि मेरे पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगे, मैं कुछ बोल दूँ, तुम लोग आओ जेल, सेंट्रल जेल आओ मुझसे मिलने के लिए। फहद भाई आपका वो ऑनर किया था, मज़ा आ गया, फुल व्यूज आए, लेकिन आप तो अंदर हो गए।
नहीं, as a lawyer, as an advocate आप थोड़ा सा बताएं।
अदालत में जजों का एक सेटल्ड प्रिंसिपल है, वो कहते हैं फैसला ले लो बेटा, इंसाफ अल्लाह ताला से।
अच्छा, सेटलमेंट ले लो,
ये बात।
सेटल्ड प्रिंसिपल है एक उनका, वो कहते हैं भाई फैसला चाहिए, फैसला मिलेगा यहाँ, इंसाफ अल्लाह की अदालत से मिलता है।
इंसाफ अल्लाह से लो। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, welcome back to another podcast of Encyclomedia Hub. This is your host Hammad Iftikhar और मेरे साथ मेरे जो को होस्ट हैं that is Ehsan today.
हम्म।
और आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो एक बहुत ख़ास गेस्ट हैं और उनको जाना जाता है Bruce Wayne of Karachi के नाम से।
जो बात, जो बात।
He is a social activist and is a different type of a social activist. आपको सोशल एक्टिविस्ट देखते हैं जो सोसाइटी के लिए काम करते हैं। He also works for a society but he works differently. He works on individual level. So please, yeah, he's an advocate, he's a lawyer.
lawyer भी हैं साथ साथ।
So please welcome Fahad Baloch. Thank you Fahad भाई, आप हमारे पॉडकास्ट में आए। कैसे हैं आप?
Thank you, अल्लाह का करम।
सबसे पहले तो ईद मुबारक।
तो आपको भी ईद मुबारक।
<laughs> खैर मुबारक।
बिल्कुल,
एंड बाय the way, ये जो हम पॉडकास्ट कर रहे हैं ये हम ईद वाले दिन पॉडकास्ट कर रहे हैं because work comes first. Thank you Fahad भाई, आपने टाइम निकाला, स्पेशली ईद वाले दिन आप हमारे पास आए।
एनी टाइम,
और स्टार्ट करते हैं पॉडकास्ट। तो कैसा चल रहा है सब फहद भाई,
सब बेहतरीन, अल्लाह का करम है, आपके सामने सब कुछ बेहतरीन।
कैसे हैं आप? ठीक हैं?
आज
अच्छा, fahad baloch बना कैसे? ये एक बड़ा, क्योंकि ऑब्वियसली हमने एक टाइम देखा 2013-14 में, 16-17 में fahad baloch हर जगह टैग हो रहे हैं। <clears throat> कोई भी मसला आता है, कुछ भी आता है तो fahad baloch को टैग किया जाता है। कोई भी कराची में कोई भी मसला हो रहा है या किसी का मोबाइल छीन रहा है।
यार 2013-14 से आपने देखा है, बहुत देर में देखा ना, 2009 10 जब सोशल मीडिया नया नया आया था ना, तब कोई भी यूज़ नहीं करता था, ना इन मैटर्स के लिए यूज़ करता था, ना किसी चीज़ के लिए यूज़ करता था, तब भी मैं उस पर एक्टिव था।
उस टाइम सोशल मीडिया
बस ये था कि हाईलाइट में जो है वो 2013 में इसलिए आया कि हमारे पास 2013 में एक बूम था मार्केट में ना, हमारे पास एक आया तो ऑफिसर्स अपने सारे जानने वाले लगे थे, तो इसलिए जो है ना वो हर जगह टैग होने लग गया, फेम बढ़ गया। तो फिर वो फेम बढ़ते बढ़ते अल्लाह ताला ने इज्जत देनी थी, तो वो अल्लाह ताला ने इस तरह दी कि वो हर जगह फिर बस आज तक चल रहा है, चाहे हम सीट पे रहें ना रहें, कहीं रहें ना रहें। तो अब जैसे बहुत कम जो है वो टैग होता है, मैटर्स बहुत कम आते हैं हमारे पास। वजह यही है क्योंकि जो है वो अब हमारे ऑफिसर सारे, कोई केपी चला गया, कोई पंजाब चला गया, कोई कहीं चला गया, सोर्सेज आगे पीछे हो गई हैं।
वो सोर्सेज आगे पीछे हो गए।
काम अपनी जगह जारी रखते हैं, जहाँ पे होता है वहाँ काम कर लेते हैं, जहाँ नहीं होता वहाँ बता देते हैं तरीका कि भाई यहाँ इस तरह काम करा लेना अपना जाके, यहाँ इस तरीके से होगा।
इस डायरेक्शन में आई कैसे, मतलब बैक एंड आपकी एजुकेशन,
हाँ, यस, आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस होंगे। Why as a social activist?
यार ये हर इंसान के अंदर होती है, पता है, सोशल एक्टिविस्ट जो होता है ना, हर इंसान के अंदर होता है, वो कभी ना कभी बाहर आ जाता है। अब बात ये है कि अगर इस चीज़ को देखा जाए कि मैं कैसे आया बाहर, तो मैं जब मेरा कोई स्कोप नहीं था या मतलब कोई ऐसा ट्रेंड नहीं था कि मैं ये बनूंगा आगे जाके या सोशल एक्टिविस्ट हो जाऊंगा या कुछ भी हो जाऊंगा, वो इस वजह से नहीं था क्योंकि ना मेरी डिग्रीज ऐसी थी। मैं तो इंटर जब कर रहा था तब से ये काम कर रहा था ना, तो मुझे थोड़ी पता था मुझे आगे क्या करना है, लॉ करना है नहीं करना, क्या करना है, किस तरफ जाना है। हाँ, बस एक शौक़ था पुलिस का, पुलिस का शौक़ हमेशा से है, और वो इसलिए है कि कनेक्टेड रहा, सबसे अच्छे लगते हैं दो जो मतलब जिनके साथ लिंक्ड रहा ऑफिसर्स के साथ, उनका ज़रा जो है वो लाइफ स्टाइल अच्छा लगता है, अच्छे लगते हैं ज़रा वो passion, हाँ तो वो अच्छे लगते हैं, तो इसलिए
Passion, you can say this is आपका ये पैशन है।
तो आपने ज्वाइन क्यों नहीं किया पुलिस महकमा?
यार ज्वाइन असल में ये कि देखो हर चीज़ जो पसंद आती है आदमी को टाइम लगता है वो करने में। हो सकता है कि आने वाले वक्तों में ऐसा हो, हो सकता है ऐसा ना भी हो, कहीं और हो, लेकिन ये है कि चल वो तो नसीब की बात होती है, जहाँ अल्लाह ताला ने काम लिखा होता है वहाँ पे काम जो है ना, अब उसके साथ डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़्यादा है ना। अब मैं टीचिंग भी करता हूँ, मैं जो हूँ वो लॉयर भी हूँ, मैं सोशल एक्टिविस्ट भी हूँ, तो मेरे साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। अब आगे जाके देखते हैं आगे क्या चलता है, पुलिस तक जाते हैं नहीं जाते, आगे आते हैं नहीं आते, ये तो वक्त बताएगा अभी।
अच्छा fahad भाई, आपका जो सिंस you are an activist, आपका जो स्टाइल है वो थोड़ा डिफरेंट है। जितने भी एक्टिविस्ट होते हैं they work for the society और एक कलेक्टिव सोसाइटी के लिए काम करते हैं। पार्क बना दिया, रोड बना दिए, नाले साफ कर दिए। आपका जो काम है थोड़ा डिफरेंट है। आप इंडिविजुअल्स को देखते हैं और इंडिविजुअल्स की प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं all over the Karachi.
और all over the Karachi as well.
तो आपके लिए हेक्टिक नहीं होता होगा कि यार देखें मसले तो हर किसी के हैं, हम मैं जितने भी लोग हैं हर किसी के इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स होते हैं जो लॉ से रिलेटेड होते हैं। लॉ का एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। एंड बीइंग इन पाकिस्तान हमारे जो लॉ की कंडीशंस होती हैं एज एन इंडिविजुअल हमें बहुत प्रॉब्लम फेस होती है। And this is what you do, you help people कि वो उस लॉ के प्रोसेस से गुजर के उनका एक प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाए। तो उसमें डेफिनेटली इंडिविजुअल काम करना पड़ता है। तो इतना टाइम, इतनी मेहनत कैसे?
यार असल में होता ये है कि अगर आप काम कर रहे हो ना, कोई भी काम कर रहे हो, देखो मेहनत तो है, अभी हम ईद का दिन है, हम यहाँ पे बैठे हुए हैं दोनों, सही है, तो अब उसमें ये कि आपका काम है, ये मेरा भी काम है, आपको टाइम देना।
बिल्कुल। हम्म
तो बात ये है कि देखें टाइम हर जगह आदमी को निकालना पड़ता है। और अच्छा ये जो सोशल एक्टिविज्म है ना, ये एक ऐसी चीज़ है कि इसके लिए आपको अल्लाह ताला कुदरती हिम्मत दे देता है।
हम्म
मतलब आप किसी का काम कर रहे हो तो ना, अभी बहुत सारे लोग हज पे गए हुए हैं, तो उसमें बहुत सारे लोगों का मैसेज आया है, दुआएं आई हैं हज पे, ये वो।
हम्म
मैं उनको पर्सनली किसी बहुत कम लोगों को जानता हूँ, सिर्फ इसलिए किसी का कोई काम करा दिया, किसी का कोई काम कभी कराया था, किसी ने वहाँ से मैसेज कर दिया, किसी ने बोला मैं अगली दफ़ा उम्रे पे जाऊँगा तो आपको अपने साथ लेके जाऊँगा। तो बात ये होती है कि ये बस ये जब आदमी काम कर रहा होता है तो उसको जो दुआ मिलती है ना, बस वो दुआ पावर देती है इंसान को, वरना ये बहुत हेक्टिक काम है। ये इस तरह है कि रात के 4:30 बजे भी मैं बैठा हुआ होता हूँ, अक्सर मुझे नींद आ रही होती है सख्त, और मैं किसी का फ़ोन कॉल लिया हुआ होता हूँ और मैं बोल रहा होता हूँ कि उनका मैटर अभी देख लूँ फिर सो जाऊँ, वरना मैं सो जाऊँगा तो उनका मैटर कौन देखेगा।
हम्म
तो ये सारे मामलात जो है ना वो, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है सब, कोई पैसे वैसे नहीं देता इसके।
हम्म हम्म
तो बात ये है कि बस वो एक लगन होती है कि मैं काम कर लूँ किसी का।
हम्म।
मुश्किल तो है ये काम, लेकिन बात ये है कि जब मुश्किल तब आपको आसान लगने लगती है जब आप कोई अच्छा बड़ा काम करते हो ना, लगन से करते हो, और जिसमें आप किसी की जान बचा लो, किसी को मरने से बचा लो।
और लगन से करते हैं। हम्म
ऐसे बहुत से मेरी ज़िंदगी में वाक़यात हुए हैं जिसमें बहुत सारे लोग बच गए हैं, तो वो इस वजह से कि मेरे टाइमली रिस्पॉन्ड करने से वो बच गए।
हम्म हम्म
अगर मैं टाइमली रिस्पॉन्ड नहीं करता तो शायद वो मारे जाते या मर जाते या उनका दम निकल जाता।
हम्म
तो बात ऐसा होता, ऐसा हुआ है मेरी ज़िंदगी में, तो मैंने बोला ठीक है कर लेंगे। उसका सेटबैक ये है मेरी ज़िंदगी में कि मेरी अपनी कोई गारंटी नहीं है। मैं अभी आपके पास आया हूँ, यहाँ चलता हुआ बाहर गाड़ी से उतरा हूँ तो बाहर मेरे पीछे गाड़ियाँ घूम रही हैं यहाँ पे आके कि जो है वो जब तक मैं नीचे नहीं उतरूँगा वो गाड़ी रोड पे घूमती रहेगी।
हम्म। fahad baloch हमें मिल जाए।
नहीं वो मतलब मेरे जो अपने अपनी सारे दोस्त यार हैं वो सारे वहाँ गाड़ी में बैठे रहेंगे जब तक मैं नीचे नहीं उतरूँगा या मैं जाऊँगा नहीं। वो आदमी का होता है कि आदमी की
यस, ऑब्वियसली आप जिस बंदा जिस शोबे में होता है उसको थ्रेट्स तो प्रॉबेबली होती हैं या सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स।
सिक्योरिटी ये वो हम करते हैं, उसको अल्लाह मालिक है। लेकिन हमने हमेशा जहाँ पे भी पॉडकास्ट दिया वो यही बोला कि जो रात कबर की हम उसके लिए तैयार हैं एनी टाइम नेक्स्ट सेकंड जाने के लिए।
क्या बात, क्या बात है, क्या बात कर दी।
अच्छा फहद भाई, स्टार्टिंग में जब आपने स्टार्ट किया ऑब्वियसली कुछ केसेस कम थे, लेकिन जब आहिस्ता आहिस्ता लोगों की होप बढ़ती गई तो कहाँ कहाँ डिफ़िकल्टीज आई आपको?
यार सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्टी बताऊँ कब आती है? डिफ़िकल्टी शुरू शुरू में आती है जब आप जज नहीं कर पाते लोगों को ना, कौन सही है कौन गलत। लेकिन अब ऐसा हो गया कि अगर आप दोनों बैठोगे ना और कोई पार्टी लेके आओगे और वो बोलोगे इनका ये मैटर है, तो मैटर सुनने के बाद मैं बता दूंगा कि या ये हक पे या नहीं है।
अच्छा, मैं इस बारे में थोड़ा सा डिटेल में जाना चाहता हूँ। थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को आप थोड़ा सा ये बताएं कि आप जो लोगों की हेल्प करते हैं वो एक्चुअली किन मैटर्स पे करते हैं। Let's suppose may be बहुत सारे व्यूअर्स होंगे जो ये देख रहे हैं और किसी को बहुत इंपॉर्टेंट काम हो जिसमें आप हेल्प कर सकते हैं उनको, तो what sort of matters आप जो डील करते हैं जिसमें आप लोगों की हेल्प करते हैं?
जितने भी मैटर हो, कोई भी मैटर हो, किसी का कोई भी मैटर हो, बल्कि यहाँ तक कि अस्पताल में बिस्तर भी नहीं मिल रहा होता तो भी वो matter हम लॉ जो भी लीगल मैटर हो, किसी में भी प्रॉब्लम हो तो उसके लिए इंसानियत के तौर पे, क्योंकि अब देखिए हमने एक वक्त गुजार लिया ना तो हर जगह हमारे दोस्त यार आ गए।
Anything that's related to law, जो लीगल मैटर्स होते हैं जिसमें प्रॉब्लम हो रहा होता है इंसानियत के तौर पे।
मतलब किसी हॉस्पिटल में कोई दोस्त काम कर रहा होगा तो उसको बोला यार कि यार इनको देख ले यार, इनको अकोमोडेट करवा दे यार किसी तरह, सही है, किसी तरह इनका काम कर दे, इनका काम। तो इस तरीके से ये होता है कि आपका एक बंच बन जाता है, आप काम करते रहते हो, लोगों के वो काम होते रहते हैं।
हम्म
तो
अच्छा, जिस तरह ये चेन होती है हमारी, let's suppose जिस तरह आप मैटर सॉल्व करते हैं, एक स्पेसिफिक चेन है, let's suppose आपको कोई काम करना होता है तो गवर्नमेंट की कोई रूल्स एंड रेगुलेशन होती है कि आपको इस प्रोसेस से गुजरना है, तो why this कि जो लोगों की हेल्प हो रही है, क्यों? क्योंकि हमारा प्रोसेस जो है वो लैक करता है या फिर थोड़ा सा एक्स्ट्रा आप सपोर्ट देते हैं, वाई?
यार असल में बात यह है कि दुनिया के किसी भी कोने में हम चले जाएंगे ना, बल्कि यहाँ प्राइवेट ऑफिस में भी कहीं चले जाएंगे तो बगैर रेफरेंस के ना बहुत लंबी लाइन लगानी पड़ती है। ये यहाँ का कॉन्सेप्ट है, ये कल्चर है यहाँ का। अब बात ये है कि हमारे पास तक कोई मैटर आता है ना, तो एक मैं आपको बताऊँ, बात ये होती है कि एक ज़िले का जो एसएसपी होता है ना, उसके पास होते हैं हज़ारों मैटर्स। उसको ये नहीं पता कि हमाद के घर में क्या मसला हो रहा है, एहसन के घर में क्या मसला हो रहा है या फहद के घर में क्या मसला हो रहा है। उसके पास एक बंच पड़ा हुआ होता है पूरा, उसको कोई बताने वाले इतने लोग होते नहीं हैं।
True.
वो बेचारा जितने कर पाता है वो कर लेता है, बाकी वो बोलता है भाई खुद देख लेना, और खुद देखने के चक्कर में जो है ना वो आगे पीछे हो जाते हैं। अब बात ये है कि हम जितने भी हमारे दोस्त यार हैं पुलिस में, ये वो, अगर हमारे पास किसी का मैटर आया तो हमने उसको बोला यार फला उधर एसएसपी साहब के पास
So you are a medium. You are a medium between two
hmm
phone कर अपने यार भाई प्लीज़, वो फला एसएसपी, मैं उनको नहीं जानता, भले मैं उन एसएसपी साहब को नहीं जानता, डायरेक्ट मैंने अपने किसी एसएसपी दोस्त को कह दिया कि यार उनको फ़ोन करके कहना वो कंप्लेनेंट आएगा उसका मैटर देख, तो वो डायरेक्ट फिर मिल के उसका मैटर देख लेता है, क्योंकि उसको भी उसके एक कुलीग ने कहा होता है तो उसको करना पड़ता है।
people.
तो ये एक सिस्टम है। अब हम इससे चल रहे हैं, बहुत से लोग इस पर बुरा मानते हैं कि एसएसपी टाइम क्यों नहीं, भाई वो 9 घंटे की ड्यूटी में अब टाइम दे भी नहीं सकता, जिस तरह के मामला इस शहर में चल रहे हैं ना वो दे भी नहीं सकता, उसके लिए तो उसको भी 3 शिफ्टों में काम करना पड़ेगा, तब जाके ये मैटर्स हल होंगे, इस जिस तरीके के मैटर्स हैं। तो बात यही है कि इसलिए लोग हमसे राब्ता करते हैं या मुझसे राब्ता करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि यार कनेक्टेड है तो शायद कहीं ना कहीं से कोई तोड़ निकल आए, कहीं ना कोई जान पहचान निकल आए, मेरा काम आसान हो जाए, जो काम मेरा 15 दिन में होना है वो 2 दिन में हो जाए।
मेरा काम आसान हो जाए, क्योंकि जिस तरह की हमारी कंडीशन है, क्योंकि यहाँ पे लॉलेसनेस है, अगर उसकी वजह से आपका काम जो 2 दिन का होता है वो 2 सालों तक खिंच जाता है, 2 हफ्तों तक खिंच जाता है, आपकी बदौलत उन इंसान को, उस बंदे का काम थोड़ा जल्दी हो जाता है because of your support and through a legal procedure, through a legal procedure.
बिल्कुल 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 legal procedure, क्योंकि उसका प्रायोरिटी पे कर लेते हैं ना फ़ौरन उसकी।
हाँ।
जैसे हमारे पास अभी रिसेंटली एक मैटर आया एक जानने वाले का कि उसने एफआईआर के लिए 2 महीने से जो है ना वो दी हुई थी दरख्वास्त, 2 महीने से उसकी एफआईआर का अप्रूवल नहीं आ रहा था ये वो, फिर 2 महीने तक जब उसने हमसे राब्ता किया, मुझे बोला यार कि मेरा अप्रूवल नहीं आ रहा है एफआईआर का, तो फिर मैं तो उन्हें एसएसपी साहब को नहीं जानता था, मैंने अपने एक कुलीग को बोला जो एसएसपी थे उनको बोला यार उनको फ़ोन करके बोल दो, फिर जाके उसकी अब एफआईआर हुई और बंदा अरेस्ट हुआ, वरना वो 2 महीने से चक्कर ही काट रहा था, उसको घुमा रहे थे, यहाँ ये है वहाँ ये है, यहाँ हर जगह, ये हर जगह का प्रॉब्लम है यार, ये हर जगह का प्रॉब्लम है, यही है, हर जगह का प्रॉब्लम है।
यहाँ यही तो प्रॉब्लम है, इंसान कोई काम करने जाता है वो बेचारा रुल जाता है।
अच्छा फहद भाई, लाइक पुलिस महकमे में मतलब बहुत सी सारी चीज़ें ना कि मतलब पुलिस में कोई अपर लेवल डिपार्टमेंट में लोग बोलते हैं यार ये कौन है, ये इसको लोग क्यों टैग करते हैं, हम तो बैठे हैं आवाम की खिदमत के लिए, लेकिन fahad baloch ये क्यों इस ना इसका पुलिस।
हाँ, फहद कहाँ से आ रहा है, ये कौन है, क्यों टैग हो रहा है, सोशल मीडिया के पेजेस क्यों हैंडल हो रहा है, ये क्या, ये इस तरह क्यों होता है ये?
यार ये इसलिए होता है कि देखो बस अल्लाह ने जिसको इज्जत देनी होती है ना उसको दे देता है। बात यह है कि इसके लिए बहुत सारा रिस्क भी मैंने लिया हुआ है अपने सर पे। मेरा नेक्स्ट सेकंड नहीं पता आपको कि मैं कहाँ पे हूँ, कब्रिस्तान के अंदर लेटा हुआ हूँ या यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ। तो जो रिस्क लेता है ना वही काम कर सकता है। ये रिस्की काम है, ये कोई वो नहीं है। आप किसी बड़े बड़े आदमी की आप FIR कटा के दिखा दें, हमने कटाई है इतने बड़े बड़े लोगों की FIR है जिनके बारे में बहुत ज़्यादा कुछ मशहूर है, उनको मैं यहाँ डिस्क्लोज नहीं कर सकता, इनके बारे में बहुत ज़्यादा कुछ मशहूर है कि वो आपकी गाड़ी में बम लगा के गाड़ी भी उड़ा दें आपकी, सही है। तो बात ये हमने उनकी भी FIR कटवा के दी है, तो लोग बोलते थे कि भाई ये पागल है तो मरेंगे, लेकिन बात ये है कि जब आप
पुलिस ने -1 करने की कोशिश नहीं करी कभी?
नहीं, पुलिस माइनस नहीं कर सकती।
जिस प्रोफेशन, जिस शोबे में आप हैं, तो आपकी फैमिली आपको थोड़ा सा सपोर्ट करती है, क्योंकि ऑब्वियसली जिस आप प्रोफेशन में आप हैं, जिस you have risk every time everywhere.
देखिए Family में सबसे करीब इंसान की क्या होती है, वालदा होती है, सही है।
बिल्कुल,
और मेरी वालदा जो है ना वो बड़ी बहादुर औरत है, तो वो मुझे हर जगह सपोर्ट करती है।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल।
बस वो बोलती है कि जो भी है वो है, सही है, जो वो कर रहा होगा गलत नहीं कर रहा होगा। मेरे जितने भी कुलीग्स हैं, जितने भी ऑफिसर जानने वाले हैं, ये वो जिन्होंने मेरे साथ टाइम गुजारा है, मैंने काम किया, तो अगर उनके पास कोई मेरी शिकायत भी लेके जाएगा तो वो दूसरी बात ये बोलते हैं अगर उसने किया है तो भाई वो कुछ सोच के ही किया होगा, चलो कोई वजह होगी इसके पीछे, ऐसा नहीं होगा कि ऐसे ही कर दे वो। तो उनको पता है कि काम करने का तरीका क्या है। तो इस तरीके से होता है। बहरहाल हर जगह होती है, हर जगह प्रॉब्लम्स आती हैं वो, लेकिन हमारे तक कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमारे जो दोस्त यार हैं, जो अच्छे दोस्त हैं, वो प्रॉब्लम आने नहीं देते कभी, वो खुद खड़े हो जाते हैं वहाँ जाके लड़ने के लिए।
True, true.
अच्छा, इंस्पिरेशन इस चीज़ के पीछे कोई मतलब किसी को देख के या कभी कुछ या खुद से?
यार मुझे शाहिद हयात साहब पसंद है,
अच्छा।
शाहिद हयात साहब,
बस अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उनका इंतकाल हो गया, मुझे वो पसंद है बस। वो पुलिस में मुझे सिर्फ एक ही पुलिस अफसर पसंद है, वही पसंद है, और हाँ वो मेरा रोल मॉडल है।
मतलब वो आपके रोल मॉडल हैं।
तो वो मुझे इसलिए पसंद है यार क्योंकि बात ये कि मैंने जो बहादुरी सीखी है ना वो उनसे सीखी। मैं भी बड़ा डरता था बीच बीच में, जब शुरू में काम करता था मैं भी काफ़ी टाइम डरा हूँ, लेकिन जिस दिन से उनके साथ बैठा उन्होंने सिखाया ना काम करना, तो उस दिन के बाद से डर ना छोड़ चुके हैं हम, डर छोड़ चुके हैं।
चला गया।
क्योंकि इसलिए छोड़ चुके हैं क्योंकि उन्होंने जो है ना वो ये बोला कि यार ये जो बात मैं हमेशा बोलता हूँ ना कि जिस दिन जाना है उस दिन जाना है, तो वो भी यही बोलते थे कि यार जिस दिन लिखी होगी घर में बैठे मौत नहीं आएगी क्या, आ जाएगी। तो बात यह है कि मैंने उनको देखा वो अकेले घूमते फिरते रहते थे इधर उधर गाड़ी लेके, ये वो डर जो है वो उन्होंने निकाला मेरा सारा, और मैंने उनको ही देखा और उनको ही ड्यूटी करते हुए देखा, तो मुझे बड़ा अच्छा भी लगता था और मैं चाहता था कि मैं उस जगह पहुंचूँ किसी तरह, जिस तरह जहाँ पे ये पहुँचे ना, उनका बात करने का अंदाज़ ये वो जिस जो आदमी का रोल मॉडल होता है उसको वो पसंद होता है, ख़ास तौर पर उनको एक मोहब्बत होती है उससे कि यार मैं इस जैसा देखूँ ना, ये चश्मा जैसा लगाता है मैं भी वैसा चश्मा लगाऊंगा। तो मुझे वो बहुत पसंद है उनकी बहादुरी
वैसे ये सारे काम करके कितना अच्छा प्राउड फील होता होगा अंदर से ना, एक सेटिस्फैक्शन, एक मतलब this is, ये तो this is what, this is हुकूकुल इबाद।
यार। प्राउड
ये अगर देखा जाए this is हुकूकुल इबाद, तो मैं इसको इस तरह कहूँगा।
यार, हकूक़ुल इबाद तो है, लेकिन बताऊँ क्या होता है, बात ये होती है कि कभी कभी ना हमें हमारे पास मैटर्स आते हैं तो लोग बोलते हैं कि हमें लोग बदुआएँ भी बहुत दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं भाई? वो किसी के भाई की आपने कंप्लेन कर दी थी, उसकी नौकरी ख़त्म हो गई, तो मैंने कहा था कि उसको रिश्वत ले ले भाई किसी से, सही है, अगर हो गई तो वो बोलते हैं वो बदुआएँ दे रहे हैं, उनके घर के खाने ख़राब करा दिया आपने, सारी चीज़ें करा दी।
वो तो अगर लीगल एक लॉ चीज़ है तो लॉ चीज़ है।
मैंने बोला इसमें मेरी गलती तो नहीं है, वो गलत काम कर रहा था भाई। तो इस तरीके की भी होती है। लेकिन यार देखो बताऊँ, ये मूड मूड पर डिपेंड करता है। पॉजिटिव एनर्जीज बहुत कम है हमारी सोसाइटी में और नेगेटिव बहुत ज़्यादा है। अब बात ये, जिस दिन पॉजिटिव पॉजिटिव आदमी चलता रहता है ना, जब नेगेटिव होता है तो बहुत डिप्रेशन में चला जाता है, बहुत डिप्रेस हो जाता है वो। तो बस इसको कंट्रोल करना होता है इस फील्ड में, और कुछ भी नहीं है। अगर आप इस एनर्जी को कंट्रोल कर गए तो आप बहुत आगे निकल गए।
आपके पास क्यूरीज तो बहुत आती होंगी सपोर्ट के लिए कि हमारा ये मसला है, हमारा वो मसला है, ये हो गया वो हो गया, बहुत क्यूरीज आती होंगी आपके पास।
यार बहुत आती हैं,
आप उन सारी क्यूरीज को जब देखते होंगे तो आप पहले उसको एनालाइज करते होंगे कि मुझे इस क्यूरी में यहाँ पे बंदा ठीक है, यहाँ पे बंदा गलत है। तो आपके पास ऐसी क्यूरीज आती है जिसमें आपको लगता है कि यार ये अपनी जगह ही गलत है और मेरे से सपोर्ट मांग रहा है, उस मामले में आप क्या करते हैं?
बिल्कुल ऐसा हुआ है बहुत। यार ऐसे मामले में फिर मैं मना कर देता हूँ ना साफ साफ। फिर मैं उसको बोलता हूँ कि भाई आप जाएँ कोर्ट चले जाएँ, क्योंकि जब आपको ये लग रहा है कि आप सही हैं।
मैंने किसी बंदे को मार दिया, फड्डा हुआ, मैंने उसकी नाक वाक फोड़ दी, उसने FIR काट दी, अब वो आपसे सपोर्ट ले रहा है कि मेरी FIR को।
नहीं नहीं, लोग बताऊँ स्टोरी बनाने में बहुत, सबसे ज़्यादा मैं आपको बताऊँ, स्टोरी बनाने में कब्जा माफिया माहिर होता है। कब्जे करते हैं लोगों की ज़मीनें और वो आपको ऐसी स्टोरी भेजते हैं कि हम बहुत बेवा हैं, यतीम हैं, हमारी प्रॉपर्टी कब्जा हो गई है, वो की उन्होंने ही होती है किसी,
एग्जैक्टली।
अच्छा।
समझ रहे हैं? ये आपको हमेशा मिलेगा किसी की।
तो इस चीज़ को एनालाइज करने में, इसको समझने करने में,
यार एनालाइज करने में पता चल जाता है ना, एनालाइज उसके बात करने का तरीका बता देता है। इतनी स्टोरीज इसकी मौजूद है ना इस काम की कि उससे पता चल जाता है ये अभी जो है ना टोपी ड्रामा कर रहा है। किसी का घर किराए पे लेके, फाइल किसके पास है, फाइल उसके पास है, तो भाई तुम क्या कर रहे हो उसके घर में, सही है, बस बात ख़त्म।
हाँ एग्जैक्टली, वो सामने आ गई ना चीज़, तो
तो इसी से पता चल जाता है कि नहीं वो उसने इस तरह पेमेंट ले ली थी, उस तरह ले ली थी। सबसे ज़्यादा मैटर जो है ना वो यही है प्रॉपर्टी के, किराए पे प्रॉपर्टी दो और बस वो गई किसी के हाथ, बस फिर उसके बाद स्टे ऑर्डर ले लिया, वो ये बदमाशी का काम है, बस निकालो इनको बाहर, ये करो वो करो।
वो कब्जा आ गया ना, वो स्टे ऑर्डर ले लिया, ये ले लिया, वो ले लिया, तो लाते हैं।
अच्छा फहद भाई, कराची की सिक्योरिटी के मसाइल का जिम्मेदार कौन है?
यार कराची की सिक्योरिटी तो देखो है नहीं, बात ये देखो, बात तो है कि वो है, आती तो पुलिस के अंडर है सिक्योरिटी ना, लेकिन बात ये वहीं पे आ जाती है कि देखो आबादी कुछ है और पुलिस की स्ट्रेंथ कुछ है, पुलिस के पास कुछ पावर्स हैं।
कोई भी नहीं,
अब बात ये उसके अंदर इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है। इन्फ्लुएंस इसलिए भाई हर दूसरा आदमी तो जेब में किसी ना किसी को रख के घूम रहा होता है यहाँ पे, सही है, तो वहाँ पे आके मसले मसाइल हो जाते हैं। लेकिन ये है कि इम्पार्शल होके जो काम करते हैं वो फिर सही होता है आदमी, टाइम लगता है। देखो इंसाफ टाइम पे नहीं, इतनी जल्दी नहीं मिलता किसी को, टाइम लगता है।
मगर इधर मिलता है,
पाकिस्तान बहुत कम,
क्योंकि जहाँ तक आपने बात करी हसन कि सिक्योरिटी का जिम्मेदार कौन है, ऑब्वियसली हमारी सिंध पुलिस, कराची सिंध पुलिस है, मगर एज एन इंडिविजुअल अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होता है, कोई भी होता है, तो वो तो पुलिस के पास जाने से उल्टा डरता है, उल्टा डरता है कि उसको
बहुत कम, बिल्कुल।
ख्वारी।
पता है यहाँ पे अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होता है, पुलिस आपकी हेल्प करने के लिए, पर उसको पता है मैं पुलिस पे जाऊंगा पहले तो वो अपना फ़ायदा लेंगे, वो तो एक लंबा प्रोसेस होता है, तो हम तो जाते ही नहीं है। आप एक नॉर्मल प्रोसेस करने जाओ, आपकी गाड़ी वाड़ी चोरी हो जाए, आप उसको रिकवर करने जाओ, आपका फ़ोन रिकवर करने जाओ, कुछ भी करने जाओ, जितना तंग चोरी में नहीं होता उतना तंग उसको रिकवर करने में होता है।
यार मैंने अपनी ज़िंदगी में ना एक बंदे का मैटर हल किया था, मैं उसको आज तक नहीं जानता वो कौन था, कहाँ से आया था, क्या नहीं आया था। उसकी 11 गाड़ियाँ रेंट पे चलती थी और 11 की 11 लोगों ने ले जाके बेच दी थी, मतलब चोरी हो गई।
11 गाड़ियाँ चोरी हो गई।
अब पुलिस उसकी FIR नहीं काटती, बोलती चोरी थोड़ी हुई, तुमने तो रेंट पे दी थी, सही है। अब वो ख्वार घूमता रहा घूमता रहा, फिर उसने जाके FIR कटाई। बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों से हमने हैदराबाद से उसकी गाड़ी कवर करा के दी थी, रिकवर। और जो है वो सिर्फ उसने खुद ट्रेस की थी जवान ने, उसने बोला कि फला आदमी के घर पे खड़ी हुई है, वो बहुत बड़े लीडर थे किसी पार्टी के, तो उनके घर पे खड़ी हुई थी।
उनके घर पे थी।
तो ये आम पार्टियों के नहीं थे, किसी दूसरी पार्टी के जो है वो सदर थे किसी। तो SSP साहब जो थे उन्होंने डायरेक्ट उनके घर पे सिर्फ फ़ोन किया और बोला कि ये गाड़ी आपके घर के बाहर खड़ी हुई है, मैं पार्टी भेजूँ उससे पहले पहले ये गाड़ी थाने पे आ जानी चाहिए। और वो वाकई उन्होंने गाड़ी दिलवाई उसको, ले नहीं सकता था कोई भी उनसे, खुद गाड़ी खड़ी करवा के चले गए वो, इज्जत से चाबी रख के उसकी। मैं बोला अगर मैं आया तो फिर मसला होगा। वो DIG Hyderabad हैं इस वक्त, वो पीर मोहम्मद शाह साहब उस टाइम SSP Hyderabad थे, बड़ा ज़बरदस्त आदमी है उसने।
अगर रेफरेंस नहीं होता, let's suppose अगर आप नहीं होते, कैसे एक इंडिविजुअल का तो कोई कभी नहीं मिलती उसे।
तो कभी भी गाड़ी नहीं मिलती, कभी भी नहीं मिलती, कभी भी नहीं मिलती, कभी नहीं मिलती,
यहाँ पे जाओ बाइक रिकवर करने, गाड़ी रिकवर करने, फायर है, 10 दिन बाद आना, कोर्ट जाना, ये करना,
नहीं मिलती। मैं आपको यही बता रहा हूँ। देखो बात ये, हम जैसे लोग जो है ना वो सिस्टम में जब आ जाते हैं तो वो सिस्टम को जब समझ लेते हैं ना तो उन्हें पता चल जाता है कि देखो यहाँ नहीं होता। मेरे साथ बड़े बड़े जो मेरे दोस्त यार बैरिस्टर्स हैं ना, वो ये बोलते हैं कि इंसाफ है इस मुल्क के अंदर, बाहर से पढ़े हुए आए हैं सब यहाँ पे, सही है।
there is no जस्टिस.
तो बात ये कि वही चीज़ है कि आप जिस तरह कर सकते हो अच्छा काम आप करो। रिस्की है, देखो रिस्की है तो फिर अल्लाह ताला को मुंह तो वैसे भी दिखाना है, 50 साल की उम्र में भी दिखाना है, 70 साल की उम्र में भी दिखाना है और 30 साल की उम्र में भी दिखाना है। तो जब दिखाना पड़ेगा तो दिखा देंगे भाई। तो अपना पहले से फंडा ये रहता है कि जब अपने पास कोई इस तरह का मैटर आता है ना, मेरे पास अभी एक ऑस्ट्रेलिया से कॉल आई, ऑस्ट्रेलियन नंबर था इंटरनेशनल, और मुझे बोला कि तू काम नहीं छोड़ेगा, तुझे मार देंगे, कर देंगे, वो कर देंगे। मैंने कहा रात के 1:30 बजे फ़ोन क्यों कर रहा है भाई, सो रहा हूँ घर पे, आके मार दे।
<laughs>
<laughs> नाइस।
फ़ोन क्यों करके बता रहा है, मार दे आके। रात के 1:30 बजे उसने मुझे फ़ोन किया, ऑस्ट्रेलियन नंबर था मेरे पास, सेव है वो नंबर, और उसने मुझे फ़ोन करके बोला कि ये, मैंने कहा रात के 1:30 बजे फ़ोन करके क्या बता रहा है, मारना है मार दे भाई, घर पे आके, घर पे सो रहा हूँ। तो बात ये इस तरह के बहुत फ़ोन आते हैं और बहुत आते हैं और आते रहेंगे यार, और आने के हमले भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, तो होते रहे, हमें क्या फ़र्क पड़ता है, जिस दिन लिखी है उस दिन जाएंगे भाई, क्या फ़र्क पड़ता है।
कभी कोई जानलेवा हमला हुआ, मतलब कभी आप,
कभी कुछ इस तरह कोई थ्रेट्स मिली हो, कभी कुछ हुआ हो, थ्रेट्स तो बहुत आती होंगी, कभी कोई ऐसी कोई हुआ हो कुछ
क्या थ्रेट्स आई हैं, देखो होने नहीं दिया डिपार्टमेंट ने, नहीं होने दिया, होने नहीं दिया
होने नहीं दिया।
मतलब डिपार्टमेंट साथ है आप?
डिपार्टमेंट ने। जो आती थी वो पहले वो डिपार्टमेंट क्लियर करा देता था, आगे और भी अच्छे अच्छे डिपार्टमेंट हैं जहाँ अच्छे अच्छे दोस्त बैठे हुए हैं, वो पहले ही ले जाते हैं कहीं और।
तो वो पहले ही ढूंढ लेते हैं, वो मसला नहीं है। लेकिन बात ही कि जिस दिन होनी होगी उस दिन हो जाएगी, क्या हम कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार इससे किसी। देखो सोशल एक्टिविज्म में यही सबसे बड़ी चीज़ है, अगर आपका ये डर निकल गया आप बहुत बड़े सोशल एक्टिविस्ट बन जाओगे, वरना फिर आप कुछ नहीं कर सकते।
ये बात तो है, ये बात तो है।
वरना फिर आप यही घर में बैठ जाओ बंद करके, किसी ने आपको, क्योंकि आप बाहर निकलोगे काम करने आपको तो लोग रोकेंगे, कोई नहीं चाहेगा कि आप काम करो, क्योंकि ये काम ऐसा है जिसमें आपको बड़े बड़े लोगों को मुँह देना पड़ता है। और ऐसी ऐसी शख्सियात को मुँह दिया हमने, अल्लाह माफ़ करे कि जब हम सोचते हैं बैठ के तो हम बोलते हैं यार वाकई इसके साथ तो हम कुछ कर नहीं सकता कोई, लेकिन हमने इसके साथ जो किया था ना, तो वो होता है इस तरीके से।
गलत बहुत।
लेकिन बात ये कि नसीब चलता है, इज्जत भी इसी की है। जो हमारे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के बहादुर लोग हैं ना, मतलब जो अच्छे लोग हैं, वो इस चीज़ को सपोर्ट भी करते हैं। वो बोलते हैं यार कि ये इतना छोटा सा उम्र में, मैं जो उस टाइम बहुत छोटा हुआ करता था, आज से 12 साल पहले, क्या उम्र थी मेरी, 18 साल, तो वो बोलते थे यार ये छोटे का दिमाग बड़ा तेज़ है, ये छोटा लेके नहीं आता है बिल्कुल। तो वो बात यही है कि तो वो इस तरीके से बस चलता रहता है, अच्छा भी लगता है, सपोर्ट भी करते हैं। और देखो यार वैसे भी मरना होगा तो हार्ट अटैक हो जाएगा,
कभी फहद भाई आपको आपने किसी पुलिस वाले को बोला हो यार ये इसका मैटर है ये क्लियर कर दो, या किसी को, और उसने आगे से बोला यार मैं नहीं कर रहा, मैं अभी फारिग नहीं हूँ, मैं किसी और फेस में हूँ।
बहुत हुआ ऐसा लातादाद दफ़ा। फिर उसको दूसरी दफ़ा जो फ़ोन गया उसके बाद से वो बेचारा
काम हो जाता था।
<laughs>
सारे काम छोड़ के उसी का काम करता था वो बस फिर, क्योंकि उसको दूसरी दफ़ा जो फ़ोन आता था वो किसी और का आता था ना, वो आता था बगैर फ़ोन के।
बगैर फोन के काम क्यों नहीं होते? बगैर क्या मतलब हम वो कौम है जो लातों के भूत बातों से नहीं मानते,
देखो बात बताऊँ हमारी बात ये होती है कि बगैर फ़ोन के, मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि मेरे पास एक ऐसा मैटर भी आया है, सिटिंग रिटायर्ड आईजी साहब की जो एक मैटर था, उसमें भी उनकी बेटी की कोई नहीं सुन रहा था। तो इस मुल्क में ये सिस्टम है भाई, आप सीट पे हैं तो ठीक है आपकी लोग सुनेंगे, आप कल सीट से रिटायर हो जाओ आपकी कोई नहीं सुनेगा, कोई नहीं सुनेगा आपकी।
कोई नहीं सुनेगा। पावर है तो बंदा है।
पावर है। और जब हमारे पास जब पावर आया तो हमें शाहिद हयात साहब ने सिखाया है कि जितने भी लोग हैं जिससे हिसाब किताब है सब बराबर कर दो बस, क्योंकि पावर कभी एक से नहीं रहता।
पावर कभी एक से नहीं रहता। True true. Karachi के हालात के बारे में बात करेंगे। जिस तरह पिछले साल कराची के हालात थे और इस साल अभी 6 महीने हो गए और बदतर हैं।
आपने डेकेड गुजारा तकरीबन इस काम में, तो 10-12 साल जो आपने इस टाइम पे दिया, उसको पास में भी देखते हुए, फ्यूचर को और प्रेजेंट को देखते हुए, क्या
हाँ, करंट पिछले
यार देखो बताऊँ क्या हुआ है, किलिंग कम हो गई है, डकैतियाँ बढ़ गई। पहले होती थी किलिंग, बट डायरेक्ट तुमने नहीं दिया सामान तो तुम्हें तब भी मार दिया तो टारगेट किलिंग है वो, सही है।
पहले तो टारगेट किलिंग होती थी।
बात यह है कि 2008 से लेके 2016-17 तक जो वक्त गया है ना टारगेट किलिंग में जो गया है, वो ये था कि उस वक्त लोग मरते थे। जब हम काम कर रहे होते ना 10, 12, 20, 25, 3 दिन में 100 लोग, भत्ते की पर्चियाँ, पॉलिटिकल फड्डे, पॉलिटिकल गेम बहुत ज़्यादा है भाई इस मुल्क में
भत्ते की पर्चियों की वजह से?
पहले जो टारगेट किलिंग होती थी ना वो इसी वजह से होती थी।
यार। यार
अब जो होती है ना मेरे ख्याल से अब वो स्नैचिंग पे मार के चले जाते हैं। जो अब जो थोड़ी बहुत जो बची है, मगर अभी भी है, नंबर है।
मार के चले जाते हैं बिल्कुल यार। असल में बताऊँ बात क्या है, बात ये है ये जो टारगेट तो टारगेट किलर थे ना भाई। बात यह है कि कराची के अंदर किसका होल्ड था और कौन करता था ये सबको पता था, सही है, तुम्हें भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता था, जिनका होल्ड था वो करते थे।
भत्ते की पर्ची नहीं दी।
भत्ते की पर्ची आ गई, फितरे की पर्ची आ गई, ये आ गई, नहीं आ गई। और उनका एक प्रॉब्लम ये था कि उनका सवाल की वजह यही है कि भाई अगर आप उनके जानने वाले हैं ना और आपने उनको फितरा नहीं दिया तो कल आपके बेटे की टांग पे गोली पड़वा देंगे वो रोड पे, वो आप बस।
अपने अपने को काटते थे।
तो वो उनका मसला, वो उनका पावर, उनका इसीलिए जी, उनका पावर इसीलिए ख़त्म हुआ, अल्लाह ताला ने उनको ख़त्म ही किया कि उनके लोग, उन्होंने अपने ही लोगों को टारगेट करना शुरू कर दिया।
वो पावर वो दिखानी थी ना, डर होगा तो काम चलेगा।
तो वजह यही थी कि उनको कभी न्यूज़ बनानी होती थी तो सबसे ज़्यादा वो अपने ही लोग मारते थे, खुद कहते थे कि इन्हीं को मारो, बोले कि हम सिंपैथी सिंपैथी हमारे लोग मरे हैं सबसे ज़्यादा।
ताकि डर फैले, ताकि डर, हाँ सिंपैथी, यस।
मेरे पास karachi police चीफ थे शाहिद हयात साहब, मेरे पास उनके टाइम में एक बंदे ने बाहर निकल के एक शिया इमाम बारगाह के बाहर एक बंदे को मारा, सुन्नी मस्जिद के बाहर एक बंदे को मारा, रास्ते में पुलिस से उसका एनकाउंटर हुआ और वो मारा गया, और वो एक पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करता था।
और डर फैले।
और नाम लेते हुए हमारा मीडिया जो आज है ना, ये बड़े बड़े मीडिया वाले आज नाम लेते हैं, इनका नाम लेके बोलते हैं ना, कोई मीडिया चैनल इनका नाम नहीं ले सकता था। सिर्फ शाहिद हयात वो पहला एडिशनल आईजी गुजरा है इस हिस्ट्री में जो उनका नाम लेके बोलता था कि इन्होंने मारा है।
अच्छा।
कोई नहीं बोलता था। एडिशनल आईजी बोलते थे ये मारा जाएगा। मुझे कितने मीडिया वाले उस टाइम कॉल करते थे कि आपकी उम्र कम है, आप इनके साथ काम करते हैं, ये तो मारे जाएंगे, आप ये वो। मैंने उनको लाइव शाहिद हयात साहब को ये सारी बातें बताई हैं कि भाई ये मुझे बोलते हैं, तो वो भी हंसते थे और मैं भी हंसता था, क्योंकि ज़ाहिर है वो बोलते थे जिस दिन लिखी होगी उस दिन आनी होगी। हम भी बोलते थे जिस दिन साहब ने बोल दिया लिखी होगी तो भाई साहब के हाथों कब्र में हम उतर जाएंगे। तो ये होती है एक मोटिवेशन ना। अगर आपको कोई अच्छा आदमी, कोई बहादुर आदमी आपको मोटिवेट करे ना ज़िंदगी के अंदर, तो आप बहुत आगे निकल सकते हो, क्योंकि वो अपनी 50 साल 30 साल का एक्सपीरियंस जो होता है ना बहादुरी का, वो आपके अंदर डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर देता है, तो आप फिर वैसे बन जाते हो।
वो आपसे शेयर करते हैं।
तो फहद भाई, आपने पुलिस सिस्टम को बड़े करीब से देखा, अगर पुलिस चाहे अपनी पे आए तो हालात बेहतर कर सकती है?
देखो पुलिस चाहे अपने पे आए तो सब कुछ बेहतर कर सकती है, लेकिन बात ये है वो अपने पे आने के लिए ना उसको बहुत सारे वसाइल की ज़रूरत भी है। ऐसा नहीं है कि उनके पास सारे वसाइल मौजूद हैं। पुलिस के पास नफरी का प्रॉब्लम है, पुलिस के पास फंड्स का प्रॉब्लम है, पुलिस के पास गाड़ियों का प्रॉब्लम है, पुलिस के पास पेट्रोल का प्रॉब्लम है। सही है। बात ये होती है कि अगर 50 जगह रोज़ एक मोबाइल रेड करने के लिए जाएगी तो उसके अंदर पेट्रोल भरा भरा के वो थक जाते हैं भाई। सही है।
तो बजट पास होता है तो,
बजट पास होता है, बजट मिलता है, लेकिन बहुत सारी रुकावटें हैं ना सिस्टम के अंदर, हैं ना, अंदरूनी तौर पे तो होती हैं ना। तो बात यह है कि देखो क्लीन अप जो होता है ना, वो क्लीन अप ऐसे ही आता है कि भाई अगर ऊपर कमांड आपकी बहुत अच्छी है ना और वो एक्शन लेने वाली है फ़ौरन, आज स्ट्रीट क्राइम ख़त्म हो सकता है अगर ऊपर से ऑर्डर आ जाए कि स्ट्रीट क्रिमिनल को उठाओ जगह जगह से कहीं से भी।
और पुलिस को पता होता है।
पुलिस को पता हो, पुलिस ढूंढ ले, इन्फॉर्मर्स हैं पुलिस के पास, बहुत सारी चीज़ें, बहुत बहुत वसाइल है, ऑर्डर नहीं है।
वो तो सारी चीजें मगर ऑब्वियसली ना पीछे से ऑर्डर ही नहीं है ना।
और दूसरी चीज़ बताऊँ क्या बात यह है कि अगर आप ये ऑर्डर निकाल दें कि इनको मार दिया जाए स्ट्रीट क्रिमिनल्स को, तो आपकी ये मुख्तलिफ NGOs और ये तंजीमें निकल के पुलिस के खिलाफ रोड पर खड़ी हो जाती हैं कि भाई ये तो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग कर रहे हैं ये लोग, ठीक है, ये मार रहे हैं लोगों को, सियासी तंजीमें खड़ी हो जाती हैं। फिर उस गरीब पुलिस अफसर जो बेचारा ये ऑर्डर निकालता है, हाई कमांड जो भी हो गया, IG होगा, एडिशनल IG होगा, उसका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है पब्लिक प्रेशर में। तो ये देखिए, ये सारे सिस्टम के अंदर हर कोई बोलता है भाई चुप करके नौकरी करो अपनी, बाय बुक्स चलो, और बाय बुक्स चलते रहोगे तो 100 साल भी कुछ नहीं सही होगा। ये बाय बुक्स चलने की वजह से ही मामला खराब हुए। शाहिद साहब जो है वो बाय बुक्स नहीं चलते,
तभी कामयाब थे।
जो बाय बुक्स नहीं चलता वही इस मुल्क में इंसाफ ला सकता है, और बाय बुक्स आप इंसाफ नहीं ला सकते।
वरना अगर आप बाय बुक्स चलोगे, अगर आप किसी ने बंदे ने अगर स्ट्रीट क्राइम करा भी है, कोई भी उसके खिलाफ एप्लीकेशन करता है, उसको भी जाना पड़ेगा, कोर्ट होगा, ये होगा, फलाना होगा, ढिमकाना होगा, इतना लंबा प्रोसेस चलता है वो। और अगला तो कहता है कि भाई
भाई इंडिया में एक डॉक्टर लड़की का बस में रेप हुआ था,
बिल्कुल, उसके ऊपर बनी भी थी,
नहीं वो तो एक अलग बनी, इसके बाद अभी रिसेंट हुआ था। तो उसमें जो SP साहब थे, कोई संजय साहब थे शायद, SP नाम था उनका, संजय थे उनका कुछ नाम था, उन्होंने उसी कब्रिस्तान में ले जाके जहाँ उन्होंने लड़की को गाड़ा था ना, वहाँ एक रिहर्सल बना के उन सारे लड़कों को मार दिया था।
उफ, अच्छा वहीं पे
हाँ, वहीं उसी कब्रिस्तान के अंदर ले जाके जहाँ उन्होंने लड़की को गाड़ा था, उसी जगह पे ले जाके उन्होंने 6 के 6 जो लड़के थे सबको मार दिया था।
मिसाल बनाई थी।
मिसाल बनाई थी,
मिसाल बनाई थी। और उनकी वालदा, लड़की की वालदा ने बोला अब मुझे इंसाफ नहीं चाहिए, मुझे मिल गया।
मगर उनके साथ क्या हुआ?
उनके खिलाफ Human Rights Watch, international NGO, Amnesty International, और उन्होंने जो है वो रेजोल्यूशन जारी कर दिया कि SP ने जो है लॉ फॉलो नहीं करा।
yes ये प्रॉब्लम होता है, क्योंकि इन्होंने लॉ फॉलो नहीं करा। इनको चाहिए था कि ये कोर्ट में लेके जाएं, विटनेस आएंगे, वो आएंगे, पूरी एप्लीकेशन दर्ज होगी, वहां से वर्डिक्ट आएगा।
ये सारे हमारे साथ ये होता रहा है। और बताऊं आपको, बात ये है कि ये जो लॉ फॉलो किए बगैर काम होता है ना, यही होता है सही। जब कैंसर हद से बढ़ जाता है ना भाई, तो उसका इलाज नहीं होता है। बात ये जब बढ़ जाए तो फिर मार देना ही हल है। तो अब इतना बढ़ चुका है भाई कि इसका हल यही है, मार देना। उसके लिए अफसर आना, फिर वही बात है, मैंने आपको बताया वही साइकिल रिपीट होगी। और हो सकता है कि आप भी किसी ह्यूमन राइट्स के जो है वो एक्टिविस्ट को लेके बैठे हो और वो गालियां दे रहा हो पुलिस वालों को।
मगर फहद भाई, इस साइकिल जो साइकिल है ये तो यूं घूमता है, मगर कोई कभार उल्टा भी घूमता है। जिस तरह अगर कोई क्रिमिनल पकड़ा जाता है, अगर आप उसका इनकाउंटर करते हो विदाउट एनी प्रूफ और विदाउट एनी कोर्ट, तो आपने सही किया, मगर फिर ये NGOs वाले खड़े हो जाते हैं।
मैं यही तो बोल रहा हूँ।
मगर प्रॉब्लम ये भी होता है कि आपने उसको फिर अगर आप नहीं भी एनकाउंटर करते हो, कल को वो छुट जाता है, वो अपनी सोर्स लगा लेता है।
तो देखिए ये सिस्टम, देखिए
बात तो दोनों तरीके से आ गई ना, सर्कल जो है वो इधर से भी घूमा, सर्कल उधर से भी घूमा।
देखो बात ये है कि बंदा मारना ना एक ऑफिसर के लिए शेर का दिल वाला काम होता है। हमारे जितने दोस्त जो हैं वो जजेस हैं ना, वो कहते हैं कि शेर का दिल चाहिए होता है सज़ा सुनाने के लिए। जजेस डर के मारे सज़ा नहीं सुनाते। क्यों नहीं सुनाते? वजह यह है कि भाई कल को दुश्मनी हो जाएगी, बाहर आ जाएंगे इधर उधर से अपील वपील लगा के, फिर दुश्मनी बनेगी बिला वजह की। ये सारे काम जो होते हैं ना वो एक शेर दिल इंसान के होते हैं। या तो वो मार दे उसको पता हो कि मैं भी एक दिन मारा जाऊँगा, या वो इस चीज़ पे ईमान रखे। और बहुत सारे ऐसे पुलिस अफसर गुजरे हैं तारीख में जिन्होंने मारे हैं भाई, और मारना ही हल था, और नहीं मारते तो आज तक बहुत लॉ के थ्रू चलोगे तो भाई वही होगा।
लॉ के थ्रू चलेंगे तो कोई काम ही नहीं होना। छुटना है उसने, कुछ नहीं होना, उसने भाग जाना है।
90% एक्यूटल ही होता है क्रिमिनल केसेस के अंदर, अपील लगा लगा के इधर उधर 5-6 साल में बाहर ही आ जाता है, वो बाहर ही आ जाता है।
खींचते रहो, खींचते रहो।
तो इसीलिए मैं ये नहीं कह रहा कि मैं एज अ लॉयर जो है वो ये बात कह रहा हूँ कि बड़ी गलत बात है, लॉ को फॉलो नहीं करना चाहिए, लेकिन भाई मैं वो एलीट क्लास लॉयर नहीं हूँ, मैं ज़मीन से उठाऊँ और मैंने ज़मीन में ही जाना है।
सिस्टम, हाँ
मुझे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरे पे कोई रेजोल्यूशन पास कर दे या कोई भी पास कर दे कि मैं यहाँ बैठ के ये राय दे रहा हूँ, लेकिन मैंने जिन अफसरान के साथ काम किया उनकी पॉलिसी जो थी वो यही थी, और मैंने इसी पॉलिसी को वर्केबल समझा, और यही पॉलिसी सबसे अच्छी है। और मैं अब भी किसी बड़े क्रिमिनल की गिरफ्तारी का सुनता हूँ तो मैं अपने पुलिस अफसर को ख़ास तौर पे ये बोलता हूँ कि इसको मार देना चाहिए था आपको, पकड़ा क्यों आपने?
रिजल्ट आता है ना, ये देख के रिजल्ट आता है।
आजकल तो अवाम भी कत्ल
अवाम अब अगर चीज़ अपने हाथ में ले ले, कोई क्रिमिनल पकड़ा जाता है,
नहीं कर रही है ना, अवाम तो कत्ल कर रही है,
यार आवाम करती है, लेकिन बात ये कि आवाम करना तो नहीं चाहिए ना।
बेबस है ना। अभी आप देखें ना, क्योंकि रिसेंट सिनेरियोज में हुए, अवाम ने खुद जला जला दिया।
जला रहे हैं डकैतों।
क्योंकि देखें पहले टारगेट किलर्स, पहले जो ये स्ट्रीट क्राइम्स होते थे, स्ट्रीट क्राइम्स में मार के नहीं जाते थे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा चंबे लगा दिए या फिर टांग वांग पे कर दिया। अब जाके किलिंग हो रही है, अब लोग डरे हुए हैं।
मैं उसकी मिसाल बता रहा हूँ कि अभी दो दिन पहले हमारी टीम के मेंबर्स में से स्नैचिंग हुई, तो स्नैचर के पास एक गन होती है, लेकिन अब दोनों रखने लग गए हैं क्योंकि अब डकैतों को भी डर हो गया है,
उनके पीछे भी दो होते हैं बाइक पे अलग,
उनके पीछे भी दो होते
पहले
वो घूम के आते हैं।
हैं।
फहद भाई, पहले आप रिटेलिएट कर सकते थे, अगर कोई आपसे स्नैचिंग करने आता था आप हाथ पैर चला के थोड़ा बहुत रिटेलिएट कर लेते थे, आपको पता है मैं रिटेलिएट कर लूंगा तो मेरा शायद फोन बच जाए। अब अगर कोई रिटेलिएट करता है उल्टा गोली मार के जाते हैं। इतनी हिम्मत आई कहाँ से?
देखो ये हिम्मत इसलिए आ गई है क्योंकि देखो लॉ कमज़ोर होता है ना तो क्रिमिनल मजबूत होता है, समझ रहे हो?
ट्रू ट्रू,
उनको सब गुण समझ आ गए हैं कैसे करना है, वकील फिक्स हैं उनके, ठीक है, सब पता है, सिस्टम पता है।
सब पता है, पूरा सिस्टम पता है।
वकीलों की कमाई इसी तरह होती है कि जिन्होंने क्रिमिनल रखे हुए होते हैं, ठीक है, उन्होंने जेलों में गुजारी है, सिस्टम में गुजारी है, हर चीज़ उनको पता है।
अब आधी जिंदगी तो सिस्टम में ही गुजारी है ना उन्होंने जेलों में।
उनको पता बाहर आ जाएंगे,
उनको पता है जेल ही तो जाना है, क्या है, चले जाऊँगा।
कुछ नहीं करना।
अभी नहीं आई वो वीडियो उसने अपलोड की है लूटते हुए, फ़कीर हुसैन चांडियो के नाम से एक आईडी है, उसने अपलोड की है,
हाँ हाँ हाँ।
हाँ
उसको अरेस्ट किया है। उसने सेंट्रल जेल के बाहर की भी एक तस्वीर डाली हुई है कि बाइक पे वो पैर रख के खड़ा हुआ है, ये वो बड़ी उसने उसकी
<laughs>
वो उसने अब फ्लेक्स मारा है ये।
प्रोफाइल आप देखो तो। हाँ, तो बात ये देखो, ये सब तो जो है वो चलता रहेगा सिस्टम के अंदर ना। अब मसला ये है कि देखो वो मार के इसलिए चले जाते हैं भाई कि उन्हें पता है कि हमने मारे या ना मारे हमारा कुछ नहीं होना अभी फ़िलहाल, सही है। और ये ऐसा एक मसला है कि अब इसके अंदर पुलिस अपने हाथ इसलिए गंदे नहीं करती क्योंकि बात ये कि मैंने आपको जो स्टोरी बताई कि अभी आप मारना शुरू कर देंगे, 100 डकैत मार दिए तो उसमें से 95 के ऊपर पिटीशन पुलिस पे लग जाएगी, 95 के 95 बेगुनाह थे, घर से दूध दही लेने निकले थे ये, सही है, और पुलिस फंस जाएगी।
हाँ, और फंसेंगे खुद ही।
तो बात ये है कि वो कहते हैं भाई अपनी नौकरी करो बस,
हम्म, जिस जो प्रोसेस है उसको फॉलो करो।
बस इस हमाम में सब नंगे हैं, बस नहाओ।
और जिस तरह किलिंग हो रही है, और इस तरह अपनी ये जो जितने भी क्या वो हैं क्रिमिनल्स हैं, ये अपनी पावर दिखा रहे हैं और अवाम डरी हुई है, क्योंकि पहले नहीं मारते थे, अब तो मार के पता है भाई मार देंगे, भाई दे दो दे दो।
सिस्टम भी नंगा, अवाम भी नंगा।
यार देखो मारते पहले भी थे, बताऊँ तुम्हें, मैं तुम्हें बताता हूँ, मारते पहले भी थे, अब भी मारते।
एक तो इनका ये पावर स्ट्रैटेजी भी है।
पहले सोशल मीडिया इतना पावर में नहीं था, लोगों को पता नहीं चलता, अब
अब सामने आ रहा है,
हाँ,
सामने आया।
अब सामने आ रहा है, अब
सामने आ गई है,
पहले भी स्नैचिंग थी, सब कुछ था, हमने सब कुछ देखा है अपनी ज़िंदगी में।
सामने आ रहा है।
तो बात ये पहले भी ये सब हो रहा था, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, बदतर हो गया, सही कुछ नहीं। सही होने के लिए मैंने आपको बताया ना कि सही होने का एक ही तरीका है कि फिर वही तरीका है कि आप एक दो मिसालें कायम
सबको मारना पड़ा।
ब्रूस वेन वाली, Bruce Wayne.
करो। हाँ, मिसालें कायम होंगी तो उसके बाद सब भाग जाएंगे यहाँ वहाँ से, क्योंकि मिसाल कायम होती है तो बोलते हैं।
I guess this is how it happens. इसी तरह चेंज आता है।
हाँ
रेवोल्यूशन जो है, this is what revolution इसी तरह होता है।
यार बात यह है कि देखो रेवोल्यूशन जो है ना हमारे पुराने दौर में हुए ऑपरेशंस, सही है, पुलिस के 90s में हुए, 97 में हुए, 98 में हुए। उन ऑपरेशंस जिन्होंने जितनों ने भी किए वो सब मार दिए बाद,
जिन्होंने ऑपरेशंस करे थे
जिन्होंने अपनी जान पे खेला था, जो सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर लेवल के लड़के थे ये वो, उनको नौकरियों से निकाला गया।
सारे सारे।
कोई टैक्सी चला रहा था गरीब, कोई दुकान चला रहा था गरीब, क्योंकि उनको नौकरियों से निकाल दिया था, क्योंकि जो पॉलिटिकल पावर थी वो सीटों पे आ गई थी, और उनको एक सौदे के तहत मार दिया गया सबको। उनको मारा गया तो कौन काम करेगा? कोई काम करना पसंद करेगा? कोई भी काम। मैं भी होता, मैं भी वो शायद बोलता मेरे पागल हूँ, मेरे बीवी बच्चे घर पे हैं भाई, मैं शहीद का टैग लगा के क्या अपने बीवी बच्चों को भूखा मारना है मैंने? तो बात यह है कि ये सिस्टम ही इस किस्म का है, इसके अंदर आपको बहुत जो है ना मोहतात तरीके से चलना पड़ता है। हर किसी के पास इतना दिमाग नहीं होता कि वो इतना लगाए जितना हम लोग लगा रहे हैं यहाँ पे बैठ के, क्योंकि हमें पता है कि हुआ क्या है। अब एक नए आए हुए लड़के को अगर आप दे दोगे, आप क्यों ऑपरेशन करेगा? वो कभी भी नहीं करेगा। वो बोलेगा मेरा दिमाग ख़राब है, हट, मैं 60,000 रुपये की नौकरी के लिए अपने बीवी बच्चे की यतीम कर लूँ भाई।
मैं अपने पैर पे क्यों कुल्हाड़ी मारूं? और पता है करते भी हैं, मगर बेचारे लाइमलाइट में नहीं आते। लाइमलाइट पे आते हैं जो बेचारे हमारे जो शहरी मरते हैं।
देखो शहर लाइम लाइट में नहीं आते। दूसरी बात यह है कि देखो लाइम लाइट में आने के बाद जो है ना डिपार्टमेंट भी सपोर्ट नहीं करता ना आपका।
इतने कितने शहीद हैं इस तरह, कितने शहीद हैं, लोगों को पता ही नहीं है।
बहुत सारे शहीद हैं।
सोशल मीडिया पे तो बात होती नहीं है उनके बारे में।
बात ये सोशल मीडिया पर पता ही नहीं, आप नीचे किसी शहीद की तस्वीर लगाओ बोलेंगे शहीद बोलता है इनको, ये करता है वो करता है, लोग मजाक उड़ाते हैं, मजाक उड़ाते हैं।
हाँ, कल को ये सारे, हाँ।
तो बात यह है कि हमारी आवाम जो है ना, देखें बात वही है कि पुलिस के साथ उनका रवैया जो है ना वो एक थोड़ा मुख्तलिफ है। वो मुख्तलिफ इसलिए क्योंकि पुलिस भी मुख्तलिफ है। अगर पुलिस थोड़ा सा फ्रैंक माहौल में आएगी ना, जब आ जाएगी, कोई मसला हल नहीं होना चाहिए, सिर्फ एक मसला हो जाए, स्नैचिंग की थेफ्ट, स्नैचिंग और थेफ्ट, ये दोनों चीज़ें, ये रिपोर्ट करते वक्त पुलिस को जो है ना वो सिंपल एक पेपर लगा दे, वो बोले आप रिपोर्ट लिख के दे दें, मैं रिसीव करके दे देता हूँ, और कोई बात ही ना करे, तो आधे से ज़्यादा पुलिस की तरफ आगे, आधे से ज़्यादा आवाम जो है ना पुलिस के करीब हो जाएगी।
काम हो जाएगा।
वो बोलेगी यार स्नैचिंग और थेफ्ट की रिपोर्ट तो कराऊँ यार जल्दी से, बहुत दूरी है।
यस, अभी बहुत दूरी है, अभी अभी हमारे अवाम में और पुलिस इसमें बहुत दूरी है।
अभी जाता है तो बोलता है क्या है, कैसे हुआ, क्या नहीं हुआ, क्यों हुआ, हाँ तू क्या कर रहा था वहाँ पे रात के 1:30 बजे,
कैसे हुआ? वो कच्ची पर्ची काट के दे देते। हाँ
हाँ
घूमने निकला था,
हाँ।
तू क्या कर, हाँ कल आ जा, कल सुबह आ जा, यूं कर ले, यहाँ पे एक काम करो बैठ जाओ, अपने चक्करों में लगे रहते हैं ना।
ये अभी अफसर नहीं है, अभी पेन नहीं है, ये सारी बातें, ये सारी चीज़ें, ये मामला सिर्फ मैं ज़्यादा वो नहीं बोलता, सिर्फ स्नैचिंग और थेफ्ट रिपोर्ट ये सिंपल कर दी जाए, आपकी आधी कराची की आवाम जो है वो पुलिस को गले लगा लेगी खुद ही।
क्योंकि अभी बहुत दूरी है
आप छोड़ दो किलिंग छोड़ दो, आप छोड़ दो डकैती छोड़ दो, आप वो छोड़ दो, घर में चोरी छोड़ दो, सब छोड़ दो, सिर्फ स्नैचिंग और थेफ्ट कर दो।
अच्छा, दुनिया में एफआईआर कटवाने के लिए लोग अब पुलिस स्टेशन भी नहीं जाते, अब ऐप्स आ गई हैं कि आप वहाँ पर डिटेल्स।
मैं यहाँ पे ऐप बना देता हूँ, सबसे ज़्यादा आपकी एफआईआर कल कट जाएगी, आपको पता भी नहीं होगा।
भाई। पाकिस्तान में
यहाँ की आवाम मिसयूज़ बहुत करती है भाई।
हम्म।
मैं बोलूंगा तुमने मुझे क्या कहते हैं घर पे तुमने आके मुझे धमकी दी और एफआईआर कटवा दी मैंने तुम्हारी।
ये ऐसा ना आया, घर पे आया, उसने पिस्टल दिखाई, ऐसा नहीं हुआ है भाई, ये होता है। मैंने आपको बताया ना कि वो ये 2 बकरी चोरी का केस एक बंदे पे काट दिया था, वो बेचारा यहाँ मर्सिडीज चलाता था, उस पर घोटकी में एफआईआर काट दी 2 बकरी चोरी की।
बकरी
क्या क्या थोड़ा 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 एनलाइटन करें, व्हाट्स the story है।
सही है। OA levels का एक टीचर है,
<laughs> मैं थोड़ा सा हंस लूं, सॉरी
बकरी चोरी।
उस गरीब को इधर जो है वो मर्सिडीज पे घूमता है वो, और उसका किसी से पैसों का लेन देन था, उन्होंने घोटकी में उस पर 2 बकरी चोरी की एफआईआर कटा दी, उसको यहाँ से पुलिस उठा के घोटकी ले गई।
कि भाई आओ जरा पेशी दो।
2 बकरी चोरी की है तुमने यहाँ से।
अबे भाई
अरे यार,
तो अगर एफआईआर अगर मैं यही तो इतना अगर इजी प्रोसेस कर दूँ तो कल हम सबकी कटी हुई होगी, 5-5 10-10 सब पे आ रही होगी कंप्यूटर में कि कटी हुई है, किसी को यहाँ पकड़ लिया, किसी को वहाँ पकड़ लिया, ये कर लिया, वो कर लिया।
इतना इजी प्रोसेस अगर कर दें।
मिसयूज बहुत
अच्छा इसमें जो थोड़े सवालात होते हैं कि आप कहाँ थे किधर थे थोड़े
नहीं वो तो देखो, वो तो सिर्फ सवाल कुछ भी नहीं होते वहाँ, सिर्फ कायदे आज़म
फॉर्मेलिटी।
वो, अच्छा वो
अच्छा।
बस, वो जितनी रिपोर्ट आ गई वो रिपोर्ट आपके हक में उसी सूरत में जाएगी जिस सूरत में ये होगा।
अपने चक्करों में।
तो ये सारी बातें हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो सही होने में टाइम लगता है।
हम्म
जब भी तो हम जैसे लोगों का जन्म होता है इस सिस्टम में, और क्या होता है।
क्योंकि बहुत दूरी है
हम्म
हाँ
हमारे क्या कहते हैं सिटीजन्स में और पुलिस में बहुत दूरी है। लोग जाते हैं पुलिस के पास हेल्प करने, हम उल्टा उनसे भागते हैं, बहुत दूरी है। और थोड़ा सा ट्रैफिक।
देखिए, सबसे बड़ी बात बताऊँ, देखो अपर क्लास जितनी भी है ना, मतलब जो मिनिस्टर्स हैं, बेचारों का नाम ख़राब है पहला वजह, लेकिन वो ख़राब नहीं है। जैसे आप बोलते हो ना कि सीएम कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
नहीं अच्छे लोग बहुत मिलते हैं।
उनके वो अपने तौर पे अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं, लेकिन बात ये वो हर चीज़ को नहीं साफ़ कर सकते भाई।
वो पीछे पूरी एक लाइन ऑफ कमांड है।
उनके पास इतना काम है, वो बोल रहे हैं भाई क्या क्या करूँ, क्या क्या करूँ।
यस पूरी एक लाइन है।
एक लोग नहीं है काम करने वाले, ये बात सच है, लोग उनके पास भी नहीं है काम करने वाले, लोग नहीं होते तो ये मसले मसाइल आते।
हम्म।
अब जिसको पावर पकड़ा दो वो खुद आधा नंगा होकर घूम रहा होता है भाई शहर के अंदर, उसको फिर कौन पकड़े, वो बोलते हैं छोड़ो, डालना ही नहीं है किसी को सिस्टम में, समझ रहे हो, ये सारा हो जाता
अच्छा फ़हद भाई, जैसे हमारे बहुत से हीरोज़ भी गुजरे हैं, मतलब हमें इतना नहीं पता, लेकिन चौधरी असलम साहब जो हैं वो शहीद हुए थे, तो उनका भी बड़ा नाम था, उन्होंने बहुत काम किया, तो उस हवाले से थोड़ा सा बताएं, उनके साथ कभी आपका एक्सपीरियंस रहा कोई चीज़?
यार मेरा एक्सपीरियंस बदकिस्मती से उनके साथ रहा नहीं, क्योंकि चौधरी साहब की फील्ड कुछ अलग थी।
हम्म
हाँ, चौधरी साहब के साथ होते थे इरफान बहादुर साहब, वो मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं, तो उनके साथ मेरा एक्सपीरियंस जो है वो बहुत पुराना है, तो जो है वो उनके साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा।
हम्म ठीक।
बाकी ये चौधरी साहब से मेरा कभी एक्सपीरियंस नहीं रहा। हाँ, सुना है कि वो बहुत अच्छे काम किए उन्होंने, देखे भी हैं हमने, लेकिन ये है कि ज़ाहिर है ऐसे पुलिस अफसर अब कम है, क्योंकि जो काम वो करते थे वो बहुत मुश्किल से होता है।
तो आपको लगता नहीं है कि ये जो मर्डर्स हो जाते हैं पुलिस ऑफिसर्स के, इसके पीछे कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होता है?
हम्म
यार देखो, बात ये है कि हर किसी का मुख्तलिफ एक वो होता है टारगेट ना। कुछ लोग पॉलिटिकल पार्टीज टारगेट करवाती हैं, कुछ लोग बैंड ऑर्गेनाइजेशंस टारगेट करवाती हैं, कुछ लोगों का कुछ और मसला होता है। जहाँ चौधरी साहब का मसला है, उनका तो साफ साफ मसला था तहरीक तालिबान TTP, ठीक है, तो उनका तो एक शट एंड नेट मैटर था कि उनसे उनका मसला था, तो वो एक और जिस तरह का वो एक वाक़या था वो वाक़या वही कर सकते हैं ज़ाहिर है।
हम्म ठीक। हम्म
बाकी ये होता है कि देखो पॉलिटिकली जो होते हैं ना वो मैटर्स होते हैं छोटे पैमाने पे। अब जैसे शाह मोहम्मद शाह एक मारा गया था, SP साहब मारे गए थे, उनको पॉलिटिकल पार्टी ने मारा था। तो इस तरीके से होता है कि हर किसी की ना अलग अलग डाइवर्सिफिकेशन में दुश्मनियाँ होती हैं, और आपकी जो हॉट करंट दुश्मनी चल रही होती है वही आपको मारता है, पुराने वाले तो छट जाते हैं, सही है, तो उनसे आपका मैटर नहीं होता।
हम्म हम्म चढ़ जाते हैं।
अब यहाँ पे ये मसला है कि एक ज़माना था सिर्फ पॉलिटिकल पार्टियाँ मारती थी पुलिस वाले, सही है, और उन्होंने DSP भी मारा, SP भी मारा, SSP भी मारा, सही है, सिटिंग काम नहीं, मतलब उनकी बस है, उनके खिलाफ अगर आपने काम किया, उनके बंदों को रिलीफ नहीं मिला, ये तो बाहर आपको मार दिया।
कि वो उनके काम नहीं कर रहे हैं या वो चीज़ें नहीं हो। हम्म
और कितनी देर आप सिक्योरिटी लेके घूमेंगे भाई? यहाँ सिक्योरिटी लेके घूमना मसला नहीं है, यहाँ मसला ये है कि आपका खुद भी दिमाग ऑन होना चाहिए। अब एक अफसर ऑफिस में काम कर रहा है, सारा टाइम तो हर वक्त नहीं लगा रहेगा ना कि वो सोचे कि मेरे पीछे कोई लगा हुआ है, ये लगा, ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है भाई, ये तो
हम्म
हम्म
चलता रहेगा।
हम्म
आप बैंड ऑर्गेनाइजेशन से भाई चौधरी साहब जैसे बड़े दिल वाले लोग ही पंगा ले सकते हैं, वही लेते थे, उन्होंने लिया था, तो ज़ाहिर है वो रिटेलिएशन तो हर जगह होती है ना, हर काम में होती है। देखें वो कोई कहने की बात है कि वो बैंड ऑर्गेनाइजेशन ने मार दिया, जो वक्त है यार वो तो लिखा है बस, वो किसी भी
लिखा है वो मुकर्रर
वो
हालत में आना है,
है।
तो खैर बहाना है।
किसी भी हालत में आना है।
पाकिस्तान की सियासत को किस नज़र देखते हैं आप?
यार पाकिस्तान की सियासत सबसे बेकार तरीन सियासत है, सही है,
<laughs> सही जवाब।
सही है। हम्म
सबसे बेकार तरीन सियासत है। देखो इस सियासत के अंदर ये बात है कि इसके अंदर कोई ख़ास आपको जो है ना आजकल तो कुछ भी नहीं मिलेगा, सही है ना, कोई चार्म है, ना कोई थ्रिल है, ना कोई चीज़ है, बस सिंपल एक चीज़ चली, जिसका ज़ोर आता है वो उसको बंद कर देता है, उसका ज़ोर आता है वो उसको बंद कर देता है। फ्री प्ले ग्राउंड नहीं है आपके लिए ना कि आप फ्री खेलो, आप देखो डिबेट्स देखो, ये देखो वो देखो। बेकार सियासत है, इसमें कोई स्कोप नहीं है। इसमें गरीब के बच्चे का तो वैसे भी कोई स्कोप नहीं है भाई। गरीब का बच्चा बिला वजह अपना टाइम ज़ाया कर रहा है इनके साथ, वो पढ़ ले लिख ले, कोई और मेहनती काम कर ले, कोई कारोबार कर ले, उसमें उसका ज़्यादा फ़ायदा है बनस्बत इसके कि वो जाके इनके जलसों में खड़ा हो जाए और इनके झंडे उठा के बैठा रहे, उसको कुछ भी नहीं मिलेगा एक प्लेट बिरयानी के अलावा, एक प्लेट बिरयानी के अलावा कुछ नहीं मिलता भाई।
हम्म हाँ, इससे अच्छा अपना कैरियर पे बना लें हम। बिरयानी के अलावा एक प्लेट कुछ नहीं मिलेगा। अच्छा।
अच्छा, गवर्नमेंट जो मुलाजिमीन होते हैं जिस तरह उनको क्या फ़ायदे मिलते हैं, क्या नुकसान मिलते हैं? क्योंकि जिस तरह आप बता रहे हैं कि बिरयानी की प्लेट है, बट लोग कहते हैं यार गवर्नमेंट में जाओ यार, गवर्नमेंट पोस्ट पकड़ो, कोई गवर्नमेंट जॉब पकड़ो, बड़ा फ़ायदा है।
पेंशन होती है I think.
मतलब आई
यार देखो असल में बताऊँ बात क्या होती है, बात ये होता है कि गवर्नमेंट ऑफिसर्स जो होते हैं वो पॉलिटिकली अगर स्ट्रांग होंगे तो भाई वो एक सीट पे बैठा है ना तो 15 साल उसी ऑफिस में बैठा रहेगा, ट्रांसफ़र नहीं होगा। दूसरी चीज़ ये ट्रांसफ़र सस्पेंड हो गया कुछ करते हुए तो दोबारा बहाल हो जाएगा पावर लगवा के।
एज निकल गई फिर भी काम हो रहा है।
एज मतलब काम चल रहे हैं उसकी एक इन्फ्लुएंस रहेगा, ये रहेगा वो रहेगा, वो अटेंडेंस उसकी पूरी नहीं जा रही लेकिन फिर भी वो नौकरी पे है, वो नौकरी से 2-2 साल छुट्टी पे गया हुआ है फिर भी सैलरी जा रही है, ये सब उसको जो है वो सपोर्ट मिलती है, तो वो इसलिए उनका हर किसी का।
मतलब अगर आप जॉब में जाते हो, गवर्नमेंट जॉब मिलती है तो आपके पास ये सारी चीज़ें बेनिफिट्स हैं,
हाँ अगर आप पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस्ड हो तो आम अफसर हो, आम जगह है तो फिर कुछ भी नहीं है आपके पास, फिर वही है आप और मैं जैसे ईद वाले दिन आज काम कर रहे हैं।
मज़े ही मज़े ही मज़े। <laughs> ट्रू।
अच्छा फहद भाई, एक बात, अवाम की नज़र में पुलिस महकमा अच्छा कब बनेगा? मतलब किस तरह, क्या प्रोसेस होना चाहिए? अच्छा, एक प्रोसेस मुझे समझ आता है कि हम अगर अपने हीरोज़ जो पुलिस महकमे में बहुत बड़े बड़े लेजेंड्स जो उन्होंने खिदमात की हैं, अगर उनके ऊपर स्टोरीज या फिल्म्स बनने लग जाएं, जैसे इंडिया बना रहा है, आपने शायद फॉलो किया होगा, इंडिया बहुत फिल्म्स बना रहा है अपनी पुलिस के ऊपर। हाँ, करप्शन दिखाता है, वो टैप जाके करप्शन दिखाता है, लेकिन एंड में पॉजिटिव इमेज दिखा के बाहर हो जाते हैं।
अपनी हीरोज
तो इस टाइप के अगर सिनेरियोज क्रिएट करें ताकि अवाम का थोड़ा सा
और थोड़ा सा सोशल मीडिया पे भी उनकी पुलिस की, सिंध पुलिस की थोड़ी कैंपेन्स वगैरह चलें, क्योंकि हम बिल्कुल भी एज सच नहीं देखते सोशल मीडिया पे भी उनकी influence.
यार असल में ये है कि the mighty heart के नाम से एक फिल्म बनी थी इंग्लिश,
The mighty heart.
वो बनी है डैनियल पर्ल मर्डर केस पे, सही है। उसमें उन्होंने दो रोल्स को जो है ना पुलिस वालों के वो हाईलाइट करने की कोशिश की थी। एक रोल था मीर ज़ुबैर महमूद जो यहाँ के IG, additional IG Balochistan retire हुए हैं, SSP CTD दिखाए गए थे, और एक जीशान काजमी इंस्पेक्टर, उनको यहाँ शहीद किया गया था अक्टूबर में, पॉलिटिकल पार्टी ने उनको अगवा करके टॉर्चर करके फेंका था। तो बात यह है कि जब ऐसी फिल्में अंग्रेज़ बना सकते हैं तो हम भी बहुत आराम से बना सकते हैं, क्योंकि उनका वो स्टेक था वहाँ पे, डैनियल पर्ल का मर्डर केस था वो उस पर बनी है, ठीक है।
बिल्कुल।
The mighty heart के नाम से मैंने खुद भी देखी है, बड़ी ज़बरदस्त फिल्म बनाई है, आप सब देखिएगा, बहुत पुरानी है। तो उसमें इरफान खान भी है, जो इरफान खान एक्टर नहीं गुजरे जिनका इंतकाल हो गया जी, वो भी हैं उसमें।
Indian, yes.
तो बात यह है कि देखो फिल्म बनाने से मसला ये है कि हमारे पास या तो स्टोरी लाइन नहीं होती फिल्म बनाने के लिए, या हम पुलिस पे बनाते हैं तो एक ही दिखाते हैं कि बस रिश्वतें ले रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, और कुछ भी नहीं कर रहा वो, सही है। इंडिया के पास स्टोरी लाइन हमेशा से बहुत अच्छी होती है, वो पुलिस पे हर साल 8-10 फिल्में बनाता है, बल्कि ज़्यादा ही बनाता है, सही है।
एग्जैक्ट, ज़्यादा ही बनाते हैं।
और वो ज़्यादा बनाने की वजह ये है कि वो पुलिस उनकी मोटिवेटेड रहती है और उनके वो अफसरों के ऊपर उन्हीं अफसरों को दिखाते हैं।
हाँ,
26/11 के हमलों पे जो उन्होंने नाना पाटेकर को रोल दिया, वो एक अफसर का नाम दिया और ओरिजिनल उसी अफसर का नाम दिया और उसके बारे में दिखाया, ठीक है।
बाकी एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा ही है, बायोपिक बनाते हैं बेसिकली।
तो बायोपिक बनाते हैं, तो वो जाहिर है हमारे मुल्क में अभी जो है हम पता नहीं कहाँ फंसे हुए हैं, आसार कदीमा में आज तक कि हम जो है वो ये काम कर नहीं पाए, वरना ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए। क्यों आपके पास सिफत गयूर गुजरा है जो बगैर प्रोटोकॉल के, जिसने अपनी गाड़ी का सिग्नल क्रॉस नहीं करा था और ट्रैफिक सार्जेंट ने बोला कि जाए, उसकी गाड़ी वो गई नहीं और आगे खुद का शमला हवा टकरा गया उसकी गाड़ी से इतनी देर में। तो ये सारी चीज़ें हमारे पास भी गुजरी हैं। बात ये हमारे पास हाईलाइट, अभी किसी को क्या पता सिफत गयूर खान कौन थे, किसी को नहीं पता।
बिल्कुल पता ही नहीं।
4 अगस्त पुलिस डे हमने पूरा काम किया था उसके ऊपर, उनकी शहादत के दिन मनाया जाता है। 4 अगस्त पे जो पुलिस डे यौम शोहदा होता है वो सिफत गयूर की शहादत है। सारा काम मैंने खुद किया था उसमें। तो बात यह है कि हमारे यहाँ दिखाया कुछ नहीं जाता, वरना अगर सिफत गयूर के लाए बायोपिक बन जाए ना, फिल्म मिल जाए, तो उसको शायद मेरे ख्याल में ऑस्कर भी मिल जाएगा, जिस तरह की ज़िंदगी उन्होंने असली में गुजारी है।
मगर कोई कुछ है ही नहीं।
कुछ करते नहीं है। देखो बात यही यार, हर चीज़ होती है पैसों से। अब मेरे और आपके पास तो अरबों रुपए पड़े नहीं है कि हम लगा दें 8-10 करोड़ रुपए किसी फिल्म के ऊपर, सही है। तो जो लोग लगाने वाले होते हैं वो लगाते ही नहीं है, वो उनको बोलते हैं मैं जा भाई इस पर कौन बनाएगा, मेरे पास टाइम नहीं है।
तो कौन बनाएगा फिर?
वो बताए जिससे पैसे आएंगे, और 8-10 लगाऊं तो 80 आने चाहिए।
ट्रैफिक पुलिस वाले अपार्ट फ्रॉम सिंध पुलिस, वो लोग रिश्वत लेते हैं तो सारे उंगलियां उन पे क्यों उठती हैं, रिश्वत देने वाले पे क्यों नहीं उठती? मतलब क्योंकि नुक्ते तो दोनों तरीके से मिलते हैं ना, हम सिर्फ बोलते हैं यार ये ऐसे हैं, सारे रिश्वत खोर हैं, सारे रिश्वत खोर हैं, सारे रिश्वत खोर हैं।
नहीं आजकल तो
देने वाले तो हम हैं।
यार बताऊँ बात क्या है, बात यह है कि उंगलियां 2-3 मैटर्स पे उठती हैं जो मैटर्स हमारे पास आते हैं। एक तो ये आता है कि भाई उसने चालान काटा, चालान की रसीद नहीं दी। दूसरा ये आता है कि मैं, ये मेरे भी एक्सपीरियंस की भी चीज़ है कि सिग्नल तोड़ा नहीं था, ग्रीन पे निकला और रोक के बोला कि आपने सिग्नल तोड़ा, ये एक प्रॉब्लम आती है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये आती है कि बड़ी गाड़ी को नहीं रोका जाता, सिर्फ छोटी गाड़ी को रोका जाता है, सही है। बड़ी गाड़ी गुजार जाएगी तोड़ते हुए, कोई नहीं रोक सकता, फजूल में
That is true. फजूल में तंग करा जाता है।
नहीं, सलूट मार देंगे कई बार, ऐसा मुझे भी।
तंग, हाँ सही है, फजूल में जो है वो इस तरह तंग किया जाता है। देखो ये प्रॉब्लम आती है। अब ये हर इंसान की अपनी प्रॉब्लम है भाई, जो वहाँ ड्यूटी पे खड़ा हुआ है, हर सिग्नल पे ये नहीं हो रहा और हर पुलिस वाला ऐसा है नहीं।
अगर करें, अगर लॉ को फॉलो करें तो पूरी तरीके से करें, वरना करें ही ना।
हाँ लॉ को, हाँ तो बात वही है कि या तो आप ये करेंगे भाई उसकी कंप्लेन कर दें, आप इतना अपना जिगरा रखें कि आप उसकी कंप्लेन करें एसएसपी ऑफिस में रेलेवेंट, ठीक है, कि इसने पैसे लिए और ये लिया और इस तरह लिया। लोग कंप्लेन से भी भागते हैं और रिश्वत का शोर भी मचाते हैं।
एग्जैक्टली।
या तो फिर आप रिश्वत देते टाइम कंप्लेन करें उसकी फ़ौरन, नहीं दे रहे तो फिर जो है आप बताएं कि आपके साथ क्या ज़्यादती की गई। देखिए थोड़ा सा सख्त, सच्चाई का रास्ता हमेशा से सख्त है, क्या आज से सख्त है, 1400 साल पुराना सख्त है ये तो।
मगर इसमें हमारी गलती तो हमारी भी गलती है, सिर्फ उनकी गलती नहीं है। लॉ तोड़ने वाले तो सबसे ज़्यादा हम ही हैं।
हाँ, हम लॉ हम भी तो लॉ तो
सारे काले शीशों में घूम रहे होते हैं, सीट बेल्ट पहनी भी नहीं होती, पुलिस वाला रोकता है। अगर आप फिर बहुत सारी
काले शीशों से याद आया, I am really sorry Mamad, मैं बात काट रहा हूँ। डिफेंस में रात के टाइम 12 बजे के बाद पूरा डिफेंस व्यू, मतलब डिफेंस व्यू से स्टार्ट कर लें, जितने भी फेसेस हैं हर जगह पुलिस हर सिग्नल पे आपको नाकाबंदी लगा के दिख। पूरे कराची में नहीं होता ऐसा, लेकिन डिफेंस में ऐसा होता रात में अक्सर। मेरा रात में भी।
यार रेड जोन एरियाज में आ जाता है बात ये, बड़े बड़े नए छड़े निकलते हैं।
नहीं, उनको पता है ना वहां पे छड़े निकलते हैं रात को काले शीशे लेके।
और दूसरी चीज़ ये है वहाँ पे बहुत सारी जगहों पे भी मशहूर है लड़कियाँ अगवा हो जाती हैं, मतलब कहा जाता है, सही है। बहुत सारे मसले मसाइल और भी हैं वहाँ, दूसरे मसले मसाइल कुछ ज़्यादा हैं हमारे आम शहर से ना, और उनको ट्रेस करना पुल पार एक अलग दुनिया है,
अच्छा, मतलब वो एक पुल पार एक अलग ही वो पुल पार एक अलग दिन।
वो पुल पार दुनिया है, हम इस तरफ है वो उस तरफ है।
वो पुल पार जो एक अलग दुनिया है, हाँ वो उस तरफ है।
<laughs>
और हमें उस तरफ अगर हम वहाँ जाएंगे, वहाँ जाना भी कोई इतना कोई कामयाबी का रास्ता नहीं है, वहाँ से यहाँ रहना ज़्यादा बेहतर है।
बहुत मुश्किल है। यही है।
True true true. अच्छा, जहाँ तक बात आती है, बहुत दफ़ा मैंने वीडियोस वगैरह में देखा है कि पुलिस वाले लॉ को फॉलो करते हुए रोकते हैं कि किसी ने सीट बेल्ट नहीं पहनी हुई, नंबर प्लेट सही नहीं है, और उनका हक है रोकना। अगर आप कोई चीज़ तोड़ रहे हो, जो गाड़ी चला रहा होता है वो उससे और बदतमीजी करता है, तुझे पता नहीं है मैं कौन हूँ, मैं तेरी नौकरी कैंसिल करा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा।
हाँ, वो एक ऑडी वाले जो थे, मैं एडवोकेट थे वो।
ऑडी, यस ऑडी, वो यहाँ पे अपना मेरे ख्याल से डिफेंस में ही हुआ था, ये अपना क्रीक मिस्टर के सामने उनको रोका था, मैं ये हूँ मैं वो हूँ।
हाँ हाँ हाँ, वाकया। <laughs>
भाई वो कह रहा है कि आपकी नंबर प्लेट सही नहीं है, आपका ये सही नहीं है, आप
नहीं देखो यार, वो तो एक मैटर था, उनके ऊपर तो FIR काट दी थी हुकूमत ने बाद में, फिर उनको अरेस्ट भी कर लिया गया था। वो तो एक एग्जैगरेटेड मैटर हो गया था, ऑडी वाला जो था ना, मैं उस पर कमेंट नहीं करूँगा यार, वो वकील भाई हैं हमारे, मैं उन पर कमेंट नहीं करूँगा अभी,
अच्छा।
अच्छा चले
बात यह है कि वो बुरा ना मान जाए।
नहीं चले, उनके अलावा भी ऐसी बहुत सारी हमें स्टोरीज मिलती हैं और
हाँ बिल्कुल। हम्म।
हाँ
सुनने को आता है कि पुलिस वालों से बदतमीजी करती है, तुझे पता मैं कौन हूँ, तुझे पता मैं रोक
हाँ यार बताऊँ, हमारी कल्चर बन गया है ना। देखो यही अभी आपकी आर्मी वाला गाड़ी रोक ले, आप बोल के दिखा दो कि मैं कौन हूँ, सीधे हाथ का करारा थप्पड़ आपके मुंह पे रसीद करेगा और बोलेगा बैठ जाओ,
मैं कौन, रेंजेस वालों से भी नहीं कर सकते आप
रेंजर्स रोक ले।
मुर्गा बन के यहीं पे खड़े हो जाओ तुम जो भी हो, सही है। तो बात ये कि देखो पुलिस ने फिर अपना मामला खुद ही ख़राब किया हुआ है ना।
हाँ।
बात ये कि जो पुलिस में पहले हुआ कि पैसे ले लिए, पैसे लेके छोड़ देंगे, ये कर देंगे वो कर देंगे, वहाँ थप्पड़ खाए बगैर कोई नहीं छूटता।
ये बात एग्जैक्टली। हाँ, तो वही बात आ गई, ताली दोनों हाथों से बजती है।
हाँ बस मसला ये, आप अपनी इज्जत कराएंगे तो आपकी इज्जत हो जाएगी बहुत ज़्यादा, जब हो जाएगी तो आपको कोई नहीं बोलेगा।
बस।
अब यहाँ तो कितनी दफ़ा मेरे पास कंप्लेन आई है, पुलिस वाले रात को टुन पकड़ रहे हैं लोगों को, खुद टुन है वो, टुन है वो, खुद टुन है भाई, वो ड्यूटी पे टुन बैठे हुए हैं,
क्या कर रहे हैं, टुन पकड़ रहा है, चर्च पकड़ते हैं,
वो चर्च क्या पकड़ रहे हैं, खुद शराब पी के बैठे हुए हैं।
वो खुद बना रहे हैं, खुद बना रहे होते।
चर्च नहीं आगे से सुनो, चर्च पकड़ते हैं, आगे लेके जाते हैं, अच्छा एक काम कर, थोड़ी सी तू रख ले, बाकी मुझे दे दे।
और फिर उसके बाद वो पुलिस वालों से बदतमीज़ी कर, पुलिस वाले खुद बदतमीज़ी कर रहे हैं लोगों से, फिर वो कंप्लेन किया SSP साहब को, फिर SSP साहब ने सस्पेंड किया, एक लंबा प्रोसीजर। लेकिन बात ये कि अभी तो वो ख़राब कर रहे हैं ना काम, ऐसा होता है।
हम्म।
उंगलियां वहां से भी उठती हैं, उंगलियां यहाँ से भी उठती हैं।
अच्छा फहद भाई, कभी आप किसी केस में इन्वॉल्व हुए हो और आपको सामने से ऑफर आए रिश्वत की, कभी ऐसा तो होता होगा ना?
यार केसेस में इन्वॉल्व होने पे पैसे भी ऑफर होते हैं और किसी का काम कराने के लिए भी पैसे ऑफर होते हैं। हमने कभी किसी से पैसे नहीं लिए, हल्फिया, कभी किसी
हेल्प किया।
हल्फिया।
से 100 रुपये भी नहीं लिए। ऐसे ऐसे मैटर्स आए, बहुत अच्छे अच्छे मैटर्स आए, हमने बोला नहीं भाई पैसों के लिए काम नहीं करता, दुआओं के लिए काम करता हूँ, दुआ दे दीजिएगा बस बात ख़त्म हो जाए काम, दुआ दे दीजिएगा।
अच्छा, आपकी कोई टीम है जो आपकी क्यूरीज को देखती है या फिर आप सभी कुछ हैंडल करते हैं?
नहीं नहीं मैं अकेला हूँ। बात यह है कि अगर मैं टीम दिखा दूंगा तो बेचारे टीम वाले फंस जाएंगे मेरे गरीब, मैं
नहीं,
हम्म।
अकेला ही अच्छा हूँ।
जैसे बहुत बहुत सारे मैसेजेस आते होंगे, आपके पास टाइम नहीं मिलता होगा सबको देखने का, तो यहाँ पे आपने कोई कोई अब आपके अंडर
नहीं नहीं मैं खुद ही देखता हूँ भाई वो।
नहीं सब।
कुछ लोग हों जो क्यूरीज लेते होंगे, फहद भाई ये इसका मसला है, फिर आप सॉल्व करते हैं।
नहीं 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 वो यार वो दोस्त यार किसी के मैटर ले आते हैं, आसपास जानने वानने वालों के रैंडम मैटर्स ले आते हैं, ऐसे कोई टीम वीम नहीं है बेचारे, क्यों बेचारों के साथ अपने साथ गेहूँ को घुन में पिसवाऊँ मैं।
ये बात भी है, वो फंस जाएंगे।
हाँ
अच्छा, कराची पे किसका हक है वैसे, आप क्या समझते हैं इस वक्त? पहले तो था लेकिन अब।
अभी तो सलाब ज़दगान वालों का है।
यार कराची नहीं नहीं किसी का भी हक नहीं है कराची में। एक बात बताऊँ, कराची में कोई पॉलिटिकल अभी तक ऐसी पार्टी आई नहीं जो कराची के लिए काम करती हो। कोई ख़ास आपने कोई काम वाम नहीं किया, आपने बस ऐसी बिला वजह लोगों को फुटपाथ पे होटल खोल के दे दिए, उस पर बाहर कुर्सियाँ लगाओ, रोड पे इंक्रोचमेंट करो, ये करो वो करो, सब यही काम करते हैं भाई आके। ये शहर एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर यही देखा है हमने। इस्लामाबाद चले जाओ कुछ भी नहीं होगा ऐसा, एक लाइन तक रहते हैं वो।
इस्लामाबाद में तो बिल्कुल लॉ एंड ऑर्डर तो बहुत स्ट्रांग है, वहाँ पे आपको नहीं मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल,
आप सिग्नल वगैरह तोड़ोगे तो आपको सीधा चलाना है।
हाँ, उसकी कंपैरिजन देखें ना, वो मैं
अगर कंपेयर करें कराची से और इस्लामाबाद को तो आप थोड़ा सा एनलाइटन
100 साल पीछे हैं हम, 100 साल पीछे हैं भाई,
इवन लाहौर भी,
इस्लामाबाद से ही हाँ
100 साल पीछे हैं अभी तो।
लाहौर से भी,
फेडरल।
हाँ 100 साल पीछे हैं अभी भाई, बहुत टाइम लगेगा वहाँ तक जाने में।
हालांकि एक ही मुल्क।
हाँ एक ही 100 साल पीछे हैं तरक्की में भी।
क्या लगता है आगे जिस तरह की सिचुएशन चल रही है फहद भाई, क्योंकि बदतर से बदतर होती जा रही है, आगे क्या देख रहे हैं यूथ हमारी जो पढ़ रही है, बच्चे, उनके लिए इकोनॉमी जिस तरह हमारी डाउन पे डाउन,
यार सिचुएशन देखो ख़राब ही है, पूरे मुल्क की ख़राब है। अभी बताऊँ कुछ भी बदतर से बदतर है। देखो बात ये यार, सबसे पहली बात कि तालीम इतनी महंगी है, सही है, 10-11 लाख रुपए एटलीस्ट आपको चाहिए अगर आपने एक नॉर्मल डिग्री करनी है कहीं से भी नॉर्मली, सही है, डिग्री करने के लिए।
एग्जैक्टली,
तो ज़ाहिर है गरीब का बच्चा कहाँ से पढ़ेगा भाई, सही है। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में भी आप जाते हो तो 5-6 लाख रुपए आपके खर्च हो जाते हैं डिग्री में।
आना जाना सो एक्सपेंस।
तो बात ये सारी चीज़ें, हर चीज़ भाई इतनी महंगी कर दी, एजुकेशन बहुत महंगी है। वो हासिल करने के बाद नौकरी 25,000 30,000
हाँ,
12 लाख रुपए खर्च करके महीने के 20,000 रुपये कमाओ, 30,000 रुपये कमाओ, तो
25,000 30,000 बस, वो भी अगर मिलती है तो, वरना नहीं।
और 25-30 हज़ार रुपये में आपका घर नहीं चल सकता,
अब भाई कुछ भी नहीं
25-30 हज़ार रुपये में तो आप नहीं चल
आप
चलता, आप नहीं चल
सकते पैदल,
नहीं चल
सकते,
आप नहीं चल सकते।
सकते, हकीकत है।
घर तो दूर की बात है।
15-16 हज़ार रुपये का पेट्रोल डाल के आप जा रहे हो महीने में, तो आप, हाँ, तो आप बात वही है यार कि देखो कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, कुछ नहीं है, कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है।
आजकल तो सिगरेट भी महंगी हो गई।
गवर्नमेंट लेवल पे कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी जा रही कि इनको कुछ सिखाया जाए, इनको दिए जाएँ प्रोजेक्ट्स दिए जाएँ, ये दिए जाएँ। हर चीज़ में ना हर किस्म को प्राइवेटाइज कर दिया गया, हर चीज़ में सिर्फ पैसा बना रहे हैं लोग।
तो कभी पाकिस्तान इन मसलों से आज नहीं, कल नहीं, 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल बाद निकलेगा भी या नहीं निकलेगा? या तो ये जड़ों के अंदर फंसा हुआ है तो फंस गया,
यार मेरे नहीं 100 साल भी, 100 साल बाद शायद लगे कि कोई नस्लें वसलें आ जाएँ,
अगर इसी तरह सिलसिला चलता रहा तो वो तो फिर ख़त्म ही है, फिर तो ख़त्म ही है।
कभी कब ख़त्म ही है फिर तो कुछ भी नहीं है।
अगर चेंज होता भी है, आता भी है, तो कहीं ना कहीं जाके अगर हम अपने आप को कम्पीट करें वेस्टर्न कल्चर के साथ तो एक 100 साल भी शायद कम होंगे।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। वेस्टर्न कल्चर तो पहुँच ही नहीं सकते ना हम अभी फ़िलहाल इतनी जल्दी। बात यह है कि हम तो बेहतरी की तरफ जा ही नहीं रहे हैं, हम तो रिवर्स गियर पे जा रहे हैं अभी। अगर बेहतरी पे जाएंगे तो समझ आएगा ना 100 साल। अभी आज अगर हम बेहतरी शुरू करेंगे तो आज से 100 साल है। अभी बेहतरी आने, अगर बेहतरी 50 साल बाद शुरू होगी तो फिर उसके बाद 100 साल, टोटल 150 साल। तो बेहतरी आने में भी तो टाइम है ना। बेहतरी नहीं आ रही यार, कहाँ आ रही है बेहतरी? बाहर देखो तुम, मामलात ख़राब है लोगों के, ये वो देखो, जिसने काम सेट किया हुआ उसके लिए कोई मसला नहीं है। यहाँ 10 रुपये महंगाई के बढ़ते हैं, वो 20 रुपये अपनी चीज़ के बढ़ा देता है, उसको कोई मसला नहीं हो रहा।
उसको मसला नहीं होता, पिस्ता गरीब आदमी है।
मसला हो रहा है मिडिल क्लास को, मिडिल क्लास को मसला हो रहा है, जिसकी नौकरियाँ हैं, जो गरीब हैं। आप अच्छी अच्छी नौकरियाँ करने के बावजूद भी लोग जो है हमारे पास आते हैं कि यार वो डोनेशन करा दो यहाँ से, यार वो कुछ करा दो, नाम ज़ाहिर नहीं करो, ये वो।
तो इसी तरह एनजीओ का क्या रोल है पाकिस्तान के लिए? अगर
यार एनजीओ काम कर रही है लेकिन कितना कर लेंगे।
एनजीओ कितना कर सकती हैं?
JDC।
JDC बहुत अच्छा काम कर रही है, बहुत बड़े लेवल पे काम कर रही है, लेकिन कितना कर लेगी वो?
मगर देखो एनजीओ, हाँ,
खुद अपने उससे कहते हैं कि भाई हमारे पास जो वसाइल हैं हम पूरे लगा देते हैं, लेकिन फिर भी हम सब कवर तो नहीं कर सकते।
एनजीओ का काम है ही नहीं ना। एनजीओ तो सिर्फ एक सपोर्टिंग बॉडी है, पूरा काम थोड़ी सपोर्ट कर सकती है, पूरा चीज़ अपने हाथ में थोड़ी ले सकती है वो।
बस सपोर्टिंग बॉडी है, वो सपोर्ट कर सकती है। सारा काम करना हुकूमत का काम है, हुकूमत करे, और हुकूमतों का काम है। देखो ना मैं ये कहूँगा सिंध गवर्नमेंट का काम है, ना मैं कहूँगा केपी का काम है, भाई सेंट्रल का काम है, ये सब फेडरल हुकूमत का काम है, वो करे।
आजकल फेसबुक पे कितनी मीम्स चल रही हैं और even based on the start हमारे कितने लोग बाहर जा रहे हैं। सब लोगों का आजकल ये होता है पाकिस्तान से निकलो, पाकिस्तान से निकलो,
यार असल में बताऊँ, बात यही है कि यार फ्यूचर बिल्कुल भी नहीं है।
क्योंकि यहाँ पे कुछ फ्यूचर देख ही नहीं रहा।
दूसरी बात यह है कि हर माँ बाप यही चाहते हैं ना, जब बच्चा जवान हो जाता है, लड़का जवान होता है, तो माँ बाप बोलते हैं अब हमारा बोझ कम होगा, पढ़ लिया, लिखा
सही बात है,
अच्छी से ज़िंदगी, अच्छी ज़िंदगी।
दिया, पढ़ा दिया, लिखा दिया, कुछ काम करेगा, ये करेगा। वो बेचारा काम करने के लिए जाता है, उसको आप 25,000 रुपये पकड़ा के बोलते हो कि भाई ये लो, और ये उससे ज़्यादा तो वो चाय का ठेला लगा के पैसे कमा लेगा महीने के, ठीक है।
सही बात है, हकीकत है। अच्छा <clears throat> Fahad भाई, हमने पुलिस की बात करी, लेकिन आप जिस पेशे से ताल्लुक़ रखते हैं, अदालतों का निज़ाम, क्योंकि हमने ये सुना बचपन से कि भाई 2-3 चीज़ों से आप बच जाओ,
हाँ, औरत, अदालत,
अदालत, हॉस्पिटल
औरत भी,
औरत भी, औरत से भी बचो,
और पुलिस, औरत से भी बचो, थाना, अदालत,
मैंने थाना सुना है, अस्पताल और अदालत, और अब औरत भी, मतलब
और अब औरत भी, चौथी।
औरत भी 4 चीज़ों से बच जाओ।
चार चीजें हो गई हैं, चार चीजें हो गई हैं।
हाँ, 3 चीज़ें हमने सुनी, चलो चौथी चीज़ आपने ऐड ऑन कर दी।
हाँ,
औरत से भी
हमने पुलिस की बात कर ली, अस्पताल की, चलें वो अल्लाह, वो तो खैर वो अल्लाह का निज़ाम है, वो एक्सटेंड तो एक अलग चीज़ है।
सबको सेहत दे, सबको सेहत दे।
अदालतों का, क्योंकि ये तो आप
High court of
तो तुम लोग चाह रहे हो कि मेरे पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगे, मैं कुछ बोल दूँ, तुम लोग आओ जेल, सेंट्रल जेल आओ मुझसे मिलने के लिए, फहद भाई आपका वो ऑनर किया था, मज़ा आ गया, फुल व्यूज़ आए, लेकिन
<laughs>
नहीं, as a lawyer, as an advocate आप थोड़ा सा बताएं।
आप तो अंदर हो गए। यार देखो, एज अ सोशल एक्टिविस्ट बैठा हूँ, झूठ नहीं बोलूँगा, कब्र में जाना है, और ना मुझे फ़र्क पड़ता है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगता है तो लगे, ठीक है, अच्छा है लग जाए यार। बात यह है कि अदालतों का निज़ाम, अदालत में जजों का एक सेटल्ड प्रिंसिपल है, वो कहते हैं फैसला ले लो बेटा, इंसाफ अल्लाह ताला से।
अच्छा, सेटलमेंट ले लो,
ये बात
सेटल्ड प्रिंसिपल है एक उनका, वो कहते हैं भाई फैसला चाहिए, फैसला मिलेगा यहाँ, इंसाफ अल्लाह की अदालत से मिलता है।
इंसाफ अल्लाह से ले लो।
तो अब समझदार हो कि बात यह है कि इंसाफ जो है ना, कोर्ट ऑफ जस्टिस तो है, ये कोर्ट ऑफ जस्टिस कहा जाता है, कोर्ट ऑफ लॉ है, कोर्ट ऑफ जस्टिस नहीं है
सच हार्ड ट्रूथ नहीं है। कोर्ट of, वैसे होता कोर्ट ऑफ जस्टिस है, बट यहाँ कोर्ट ऑफ लॉ
what of
कहा जाता है। मतलब बात यह है कि पुराने वक्तों में जो है वो ये कहा जाता था कि जो है ना सोच समझ के फैसले दिए जाते हैं, जज का काम होता है जज करना पार्टीज़ को, और उसके बाद वो काम करता है।
है, कोर्ट ऑफ जस्टिस नहीं है।
अब यहाँ पे जो मसला है वो सारा मसला ये है कि कागज़ जो सामने है आपके, उसी पे आपने फ़ैसला देना है। दूसरी चीज़ ये है कि आप कुछ कर नहीं सकते क्योंकि उनकी भी मजबूरी है। अब कानून बनाया पार्लियामेंट ने, जज के हाथ में दे दिया, उस पर लिखा है A for apple B for ball, वो A for apple B for ball ही करेगा।
उसको फॉलो करना है।
ए फॉर एक्स, हाँ, तो वो जा नहीं सकता उसके खिलाफ, वो उसके खिलाफ नहीं जाता, लोग जजों को बुरा भला कहते
उसको तो बाय बुक्स जाना है ना, उसको तो बाय बुक्स जाना है।
और फिर एविडेंस मैनिपुलेट होते हैं, चीज़ें ख़राब
हैं।
अच्छा
हो।
एविडेंस मैंने भाई देखो यहाँ पे
पता है बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार हर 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 एप्लीकेशन पे मेरा जज चेंज कर दिया।
भाई जहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं आपकी दोनों की एफआईआर कल जाके कटा देता हूँ कि आप दोनों ने मुझ पर पिस्टल रखा, मुझे जान से मारने की धमकी दी
हम्म हम्म
नहीं भाई।
और encyclomedia hub में मेरा इंटरव्यू लेने के लिए आए, मेरे 3 मोबाइल भी चोरी कर लिए, छीन लिए मुझसे, मारा अलग, कपड़े भी फाड़ दिए, ठीक है, और आप दोनों भाइयों की
हम्म। ऐसा नहीं करेगा फहद भाई,
<laughs>
एफआईआर कट जाएगी और आप दोनों कोर्ट में खड़े होंगे, जज बोलेगा बदमाशी करते हो तुम, सही है
फहद भाई हम अपने आप को डिफेंड करेंगे किस तरह, फिर क्या करेंगे?
भाई। फिर आप डिफेंड इस तरीके से करेंगे कि आप पहले बताएंगे कि लॉयर करेंगे, लॉयर बोलेगा ये यहाँ पे आए देंगे ऐसी, अब यहाँ सी वो पहले वो तो वही सब है ना, उससे पहले आप दोनों की ठीक ठाक पुलिस ने आपका तबीयत साफ कर दी होगी, सही है,
लॉयर करें, ये मेरी फीस है, ये है, वो पहले अपनी दुकान चमकाएगा, पहले आपकी जेब नंगी करेगा।
आपको नंगा कर चुके होंगे पहले।
बस उसके बाद जो थोड़े बहुत आपके पास बच जाएंगे वो आप देंगे जाके वकील साहब को, वकील साहब आपकी बेल कराएंगे और बेल कराने के बाद आप दोनों आएंगे मेरे पास, बोलेंगे यार सुलह करते हैं यार भाई प्लीज़ कुछ कर ले, कुछ ले ले यार, वो छोड़ यार भाई प्लीज़।
Whatever happens court के बाहर ही होता है।
<laughs>
अच्छा ये हकीकत है, लोग कहते हैं कि पाकिस्तानी के कोर्टों में फैसले नहीं होते, बाहर होते हैं, ये हकीकत है,
यार वो कोर्ट पे तंग आ जाते हैं इसलिए बाहर चले जाते हैं, बोलते बाहर ही चल लो, यहाँ तो ज़्यादा देने पड़ेंगे।
बाहर कर लेते हैं। खैर मैं तो खैर वाकिफ हूँ थोड़ा सा कोर्टों से,
हाँ बाहर ही कर लो। हाँ।
यार बात ये नहीं है, बताऊँ बात क्या है, बात ये है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये मुल्क उस पर
जिसकी लाठी उसकी
हम्म
चल रहा है और उसी पे चलेगा।
power is the game here,
Power is a game, पैसों का कोई गेम नहीं है इस मुल्क के अंदर।
power का।
पहले एक ज़माने में होता था पैसों का गेम, जब हम लोग भी बच्चे हुआ करते ना, बोलते बड़ी गाड़ी लूंगा, सुकून से बड़ा घर लूंगा, सुकून की ज़िंदगी गुजारूंगा। फिर बाद में बड़े हो पता चला भाई पावर का गेम है यहाँ, पैसों का कोई गेम ही नहीं है। पैसे, हाँ पावर है वो, उसके बाद भाई बस बस
बड़ी गाड़ी में हो, बाइक वाला थप्पड़ मार के जा रहा है, बेटा जो कर सकता हो कर ले, पैसा है तेरे पास, मेरे पास और कुछ है, चले जा, कौन से थाने के पास चला जाएगा।
हम्म।
ये वाली बात होती है। तो ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अब अदालतों में ये होता है यार, अदालतों में एक मेंटल एंजाइटी एंग्विश आपके अंदर आ जाता है, आप चक्कर काट काट के आप बोलते हैं चलो वहाँ जाना है और फोटो कॉपी करानी है और उसके पास जाना
और इतनी बड़ी बड़ी होती है, पता नहीं यहाँ से वहां घूमते रहो।
जलील रुसवा ख्वार।
है।
हकीकत।
यार देखो बताऊँ बात वही है ना कि मैं तो हमेशा से ये बोलता हूँ कि अगर इंसाफ देना है ना बहुत जल्दी, 24 घंटे अदालत चला लो, शिफ्टें लगा दो, तो जज भर्ती करने में क्या जा रहे हैं, सुबह का अलग रात
हम्म।
बट यहाँ पे एक बात ये कहते हैं कि अब यहाँ पे ना थोड़ा सा एम्बिग्यूटी है, वो ये है कि कोई केस चल रहा होता है, उसमें जब भी नई नई डेट्स आती हैं तो जज चेंज होता है, तो बहुत सारे लोग उसको कहते हैं जज चेंज होता है, पहले उसको पढ़ने में इतना टाइम लग जाता है, एक कितने बजे, मेरे ख्याल से 1 बजे कोर्ट बंद हो जाता है।
का अलग।
मगर जज चेंज होने का फ़ायदा भी ये होता है कि अगर एक ही जज रखेंगे एक केस पे तो लोग कहते हैं कि वो भी बिक जाते हैं।
देखो बिकने का तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन बताऊँ बात क्या होती है, बिग फेस। बात ये होती है कि जो बड़ा वकील होता है ना, अगर वो अगली पार्टी की तरफ से आया है आपके खिलाफ तो उसी के हक में फैसला होगा, ये तो आप छोड़ दो, क्या आपके चाहे हो ना हो रिलीफ उसको भी मिलेगा, उतने भी ऐसा फैसला निकलेगा कि आप भी बीच में अटके रहोगे, वो भी अटका रहेगा, लेकिन उसके हक में जा रहा होगा वो फिलहाल।
चाहे हक पे हो ना हो,
तो ये इस मुल्क का अलमिया है, बड़ा वकील बड़ी चीज़ें, बड़े बड़े वकील लोग इसलिए तो हायर करके रखते हैं अपने पास, इसीलिए रखते हैं, उन्हें पता है कोर्ट में कल जाके खड़ा होगा, जज जानने वाला है इसका, काम करा के लाएगा।
काम हो जाएगा।
अच्छा, स्टाम्प पेपर का क्या सीन है? मैं <clears throat> मतलब बहुत से लोगों से सुना है कि स्टाम्प पेपर की कोई वैल्यू नहीं है।
भाई स्टाम्प पेपर की कोई वैल्यू नहीं है, स्टाम्प पेपर तो तुम अभी बोलो मैं 1970 का तुम्हें मंगा के दे देता हूँ, कोर्ट में ही मिलता है।
दुनिया कह रही है, मैं थोड़ी बोल रहा हूँ, जाके जाओ कोर्ट से ढूंढ लो, कोर्ट में मिलता है, और तुम्हारे दादा परदादा के नाम का बना के दे देंगे वो।
देख रहे हो?
मगर वो स्टैम्प पेपर पे तो आप एक्शन दे सकते हो ना।
क्या होगा,
नहीं होता।
हाँ, वो तो एक अलग ले सकते हो, फिर वो अलग बात है।
वो फाइल किए जाते हैं, वो फाइल किए जाते हैं प्रॉपर्टियां कब्जा करने के लिए गरीबों की, वो फाइल किए जाते हैं बड़े माफियाज के पास, वो इस्तेमाल किए जाते हैं, वो पुरानी बैक डेट्स के अंदर विल्स बना के या सेल एग्रीमेंट्स बना के, ये सारी चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं गरीब को डॉच करने के लिए। हमने ये सब देखा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, हमने सबको मुँह दिया हुआ है, लेकिन बात ये सिस्टम है इस मुल्क का। किस किस से लड़ूंगा भाई, किस किस से लड़ूंगा, थक जाऊंगा एक दिन।
अभी तो सिर्फ हम पुलिस और कोर्ट की बातें कर रहे हैं।
कोर्ट में भी अभी पहुंचे नहीं है, अभी तो हम पुलिस पे ही रुके हुए
<clears throat> वो आप पूरे पहुंचे नहीं।
अब
हैं।
हाँ
हाँ।
देख रहे हो भाई।
कोर्ट पहुंचेंगे तो क्या होगा, कोर्ट से निकलते निकलते।
अच्छा, आपका तो मेरे ख्याल से पूरा टाइम ही कोर्टों में निकलता होगा because as a being a professional you're an advocate.
यार मैं अभी अपनी आगे की पढ़ाई ज़्यादा कंटिन्यू कर रहा हूँ, तो इसलिए मुझे टाइम कम मिल रहा है। मैं टाइम जितना दे पाता हूँ अपने ऑफिस में वो दे देता हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि फेस वैल्यू पे अब देखो, जब हम थोड़े से मशहूर हैं तो लोग हमारे पास केस ले आते हैं, सही है। दुआ करो कि हम भी कभी बड़े वकील बने तो लोग हमारे नाम पे भी फैसला दिया करें।
इंशाअल्लाह ज़रूर।
हम तो खुद चाहते हैं कि हमें कोर्ट में बदनामी मिले ये वाली, सही है,
<laughs>
<laughs>
हम तो खुद चाहते
नहीं, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा फ़हद भाई, आपने इतनी खिदमात की हैं, मतलब बहुत से लोगों के मसले हल किए, कोई ऐसा वाक़या जो आपको वाकई बहुत लगा हो कि यार ये जो है ना <clears throat> आपके लिए बहुत ख़ास हो?
क्या किसी की ऐसी हेल्प करी हो कि दिली सुकून मिला हो?
हैं। यार ऐसे तो लातादाद हैं। बड़ा वाक़या एक है हमारे पास कि टर्निंग पॉइंट बहुत केसेस में मैं रहा हूँ ना, टर्निंग पॉइंट में रहा हूँ। जैसे बहुत सारी चीज़ों का डेटा मेरे पास सबसे पहले आ जाता था शाहिद हयात साहब के दौर में, या फिर उनके जाने के बाद वो काम सिखा के गए थे तो वो उस तरह हमारे पास आ जाता था। उसके अंदर ये था कि मेरे पास एक मैटर ऐसा है कि हमारे पास एक एसएसपी का भी जो है वो वाक़या गुजरा है कि उन पे कत्ल मर्डर का केस था, उन पे कोई चार्ज नहीं था, कुछ नहीं था। फिर उसके बाद वो हमने आगे डिटेल आई हमारे पास, हमने आगे फॉरवर्ड कराई, उस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो पता चला कि वाकई उनसे कत्ल हुआ था।
अच्छा, और वो बहुत बड़े मतलब पुलिस के।
फिर उनको सज़ा भी हुई उसकी, ऑफिसर थे, बिल्कुल ज़ाहिर है, ऐसा भी गुजरा। दूसरा हमारे पास एक गुजरा कि
इसकी स्टोरी अगर आप थोड़ा सुनाना चाहें, अगर आप कंफर्टेबल हो।
यार वो स्टोरी मैं सुना दूंगा, अब छोड़ो, अब तो ख़त्म हो गई बात, बंदा भी मर गए, बात गई बात गई, अब छोड़ो यार, किसी के दुखों पे जो है वो मैं वो नहीं करता।
रात गई बात गई।
शायद यार साहब सिखाते थे सारी चीज़ें तो ये सारी मैं कर लेता था, अकेले तो मैं कभी भी नहीं कर सकता, कौन पंगा लेगा भाई, कोई नहीं लेना चाहता।
ये बात भी है, ये बात भी है।
तो एक ये वाक़या गुजरा। दूसरा वाक़या हमारे पास ये गुजरा कि शाहिद हयात साहब के दौर में ही हमारे पास जब मैटर्स आते थे तो मेरे पास ऐसे ऐसे मैटर आए कि एक लड़की डाइवोर्स लेके अपने घर गई, तो भाई जब वो घर गई तो उसके घर वालों ने उसको मार पीट के निकाल दिया, भाई उसका गला दबा रहा था, तो उसने जो है ना वो मेरे नंबर पे फ़ोन कर दिया पुलिस वुलिस का, तो उसको पता ही नहीं था। उसने बोला कि मेरे पास आपका नंबर सेफ था और मेरे साथ ये मैटर हो रहा है ये वो। तो फिर मैंने वहाँ के डायरेक्ट SHO को कॉल की, तो SHO ने उसके नंबर पे जब रिंग बैक की ना तो उसके भाई को उसने स्पीकर पर करके सुना दी। तो उसने बोला मैं SHO बात कर रहा हूँ थाने का। तो उसके भाई ने फ़ौरन अपना हाथ छोड़ दिया, वरना वो उस दिन उसका गला दबा के उसको मार देता।
कि वो डिवोर्स लेके आ गए।
डाइवोर्स लेके आई है, जो भी उसके घरेलू इश्यूज़ थे ये वो, ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ हुए हैं कि बहुत सारी लड़कियां उनको घरों में घर वालों ने बंद कर दिया, उनके पास किसी का नंबर नहीं था या फ़ोन नहीं था, तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया। फिर बाद में मैंने उनके घर वालों का नंबर लेके उनको फ़ोन किया कि देखें मैं बात कर रहा हूँ, आप इसको या तो छोड़ दें, नहीं छोड़ रहे तो फिर मैं लीगल अभी SHO को फ़ोन कर रहा हूँ, आपके घर पर गाड़ी भेज देगा। तो फिर मैंने जो है वो वहाँ के SHO साहब को बोला, उनको नंबर दिया, तो उन्होंने रिंग बैक की डायरेक्ट उस नंबर पे रिंग बैक की। उन्होंने बोला आप स्पीकर पे करके जो भी आपके घर में उनसे मेरी बात करा दें। SHO साहब से उन्होंने बात की, SHO साहब ने बोला कि देखिए मेरे पास आई है कंप्लेन, मैं गाड़ी भेजूँ कोई मसला हो तो उससे बेहतर ये है कि आप सीधी ज़रा इस खातून को छोड़ दें। तो फिर उनके घर के मामलात हल हो गए ये वो। ये मामलात देखेंगे यहाँ के आम जो ख़वातीन है ना, लड़कियाँ, उनके मैटर्स इसी किस्म के होते हैं, घर वाले सपोर्ट नहीं करते, डोमेस्टिक वायलेंस ये वो, तो इस तरह के मामलात जो है वो चलते रहते हैं।
और ये रोज़ के मामलात हैं।
और इसके अंदर जो है ना वो पुलिस भी बेबस है, बोलती है मियाँ बीवी का मामला था या घर वालों का मामला था, इसमें क्या करें। बाद में तो देखें कॉम्प्रोमाइज़ ही होता है सब में, जितना भी लड़ लें कोई कॉम्प्रोमाइज़ करना होता है इन्होंने एंड में जाके, बस वो उसी वक्त ही गुस्सा होता है कि इसको मैं बंद करा दूँ, ये करा दूँ। हालात बहुत ख़राब है, मामलात बहुत ख़राब है। बात यह है कि सबसे ज़्यादा मुश्किल जो है ना वो एक बच्ची की तरबियत करना है। लड़कों की तो देखो कहीं से भी हो जाती है भाई, सिर्फ एक खातून की तरबियत करना ना बड़ा मसला है हमारी मुआशरे का एक सबसे बड़ा। आजकल सबसे सख्ती यही होती है कि जो है एक बेटी की परवरिश करना।
जिस तरह का माशरा है।
बिल्कुल माशरा ख़राब है, बहुत ख़राब है। अब माशरा इसलिए ख़राब है यार क्योंकि लोग ख़राब हैं, और 99% लोग ख़राब हैं। 1% कहीं जाके कोई अच्छे साफ़ सुथरे लोग मिलते होंगे, मुश्किल है
अच्छा, वाह पाकिस्तान डिजिटल का कैसा एक्सपीरियंस रहा आप?
यार। अच्छा एक्सपीरियंस रहा, वहाँ एक लीगल शो है वो मैं कर लेता हूँ, उस पर ये वीकली कभी कभार कोई आता है शो, तो अच्छा एक्सपीरियंस है यार। उसके अंदर हम ये करते हैं कि जो चीज़ें को किताबों में नहीं पता चलती लोगों को, कोर्ट्स में पता चलती हैं, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से पता चलती हैं, उनको वो बता देता हूँ कि वो उस तरीके से जाके अपना काम करा लें। तो बस एक अच्छा एक्सपीरियंस है, वो भी एक अच्छा इनिशिएटिव है अली रज़ा साहब का, तो वो भी चल रहा है, उस पर भी चले जाते हैं वीक वीक में कभी कभार हम जो है वहाँ पर अवेयरनेस के लिए।
मतलब अवेयरनेस वगैरह, अवेयरनेस के लिए।
हाँ बस
अच्छा फ़हद भाई, हाँ, आप जो जैसे आपको देखते होंगे, ज़ाहिर सी बात है आपकी भी फ़ैन बेस बनती होगी, तो कुछ लोग आपकी तरह बनना चाहते हैं, जैसे आपकी भी इंस्पिरेशन आपने बताया शाहिद हयात साहब जो हैं, वैसे जो आपको इंस्पिरेशन मानते हैं तो उनको क्या मशवरा देते हैं कि इस ये फील्ड में आने से पहले या सोशल एक्टिविस्ट बनने से पहले सोच लो?
सोच लो एक दफ़ा या आ जाओ।
मैं तो कभी भी नहीं चाहूँगा कि मेरी तरह कोई बने, क्योंकि ज़िंदगी में हमने बहुत स्ट्रगल किया और बहुत लाइन ऑफ फायर का काम देखा है ना, तो उसके अंदर ये होता है कि मैं तो कभी भी नहीं चाहूँगा कि जो मैंने देखा है वो कोई और देखे, और ना मैं कभी चाहूँगा कि कोई मेरी तरह बने, उसके नसीब मेरी तरह ना हो, मुझसे कहीं ज़्यादा अच्छे हों। तो मैं इसीलिए किसी को ये राय नहीं देता कि कोई मेरी तरह बने। हाँ बने, बहादुर बने, नेकी का काम करें, अच्छे काम करें, लेकिन ये ना सोचें कि हमारी तरह बनेंगे, क्योंकि हमारा काम जो है वो आसान नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि यार अभी आपकी ज़िंदगी है, आप जवान हैं, आपने बहुत कुछ करना है, आपकी एक फैमिली, देखो जितनी लो लाइफ होती है ना, जितनी उतनी सुकून की होती है, और जितना आदमी मशहूर और पब्लिक फिगर होता है उतना मुश्किल
उतना मुश्किल हो जाता
उतना
होता है उसके लिए,
है।
मुश्किल होता है।
उसको इतने लोगों को जवाब देना पड़ता है और उतनी ही उसके ऊपर थ्रेट्स होती हैं, उतनी उसकी प्रॉब्लम होती है, उसके घर वालों की प्रॉब्लम होती है। तो यार हमने कोई तीर नहीं मारा, हम बस वक्त ने हमें बना दिया इस तरीके का। वरना अगर मुझे आइडियल लाइफ देखी जाए ना, तो मैं एक आइडियल लाइफ ये बोलूँगा यार कि मैं एक सुकून की नौकरी करूँ, मेरा एक सुकून का घर हो और मैं इज्जत से वहाँ सुकून से बैठूँ।
True that.
मैं कभी भी ये नहीं बोलूँगा कि मशहूरी होनी चाहिए, ये होना चाहिए, क्योंकि इस वजह से नहीं बोलूँगा क्योंकि ये आसान चीज़ें नहीं हैं यार।
आपको वक्त और हालात ने
वक्त और हालात ही बनाते हैं इंसान को, वरना कोई भी नहीं बनना चाहता। किसको शौक है कि वो उसको पता ना हो कि उसको कब मार दिया जाए या कब कुछ कर दिया जाए। तो वक्त और हालात बनाते हैं सबको, तो वो जब बना दिया जाता है तो फिर ज़ाहिर है उसके बगैर आदमी रह नहीं पाता और उसी तरह उसको जीना पड़ता है। और बहादुरी का जो है वो एक मिसाल बनने के लिए जो है आपको हिम्मत करनी पड़ती है, तो उसके लिए सब है।
बेशक।
वरना तो जो एक आम ज़िंदगी है ना आप लोगों की, मतलब जो आम लोगों की ज़िंदगी है वो सबसे अच्छी ज़िंदगी है। आम आदमी सारी ज़िंदगी पैसे की, यार आम आदमी सिर्फ पैसे के लिए भागता है ना कि पैसा होना चाहिए, होना चाहिए।
But उसमें थ्रिल नहीं होता। नहीं, पैसे के अलावा भी ना एक thrill, एक हर किसी के लिए एक डिफरेंट चीज़ होती है, किसी को किसी चीज़ से थ्रिल मिलता है।
पैसा is nothing यार, बताऊँ, पैसा is nothing. मैं एक बात बताऊँ आपको, ये पैसा, ये लड़कियाँ, ये सब, ये ज़िंदगी में आपको सब मिल जाएगा भाई वक्त पाने पे, इसमें कुछ भी नहीं रखा हुआ, सही है। अब इधर आदमी लोग ख्वार घूम रहे होते हैं लड़कियों के पीछे या पैसों के पीछे, ये वो, उसमें कुछ ही नहीं पड़ा हुआ, कुछ नहीं रखा उसमें। अगर आप कुछ बन जाए, बन गए तो आप अपनी मेहनत से बन गए, इसमें कुछ भी नहीं रखा हुआ भाई। मैंने ऐसे बड़े बड़े लोग देखे हैं जिनको लोग थूकते भी नहीं है उनके ऊपर।
वक्ती चीज़ें हैं सारी।
मैं ऐसे भी बड़े बड़े लोगों को जानता हूँ जिन पे लोग थूकना भी पसंद नहीं करते। उनके पास बहुत पैसा है, बहुत लड़कियाँ, सब कुछ है उनके पास, सही है, लेकिन उन पर लोग थूकना भी पसंद नहीं करते।
पैसा बहुत कुछ है, सब कुछ,
सब कुछ नहीं है और पैसे में सुकून नहीं है।
और पैसे में सुकून नहीं है।
पैसे में सुकून कोई नहीं है, सुकून कुछ भी नहीं है।
हाँ, that is true.
सुकून आपके अपने, यार पैसा ना भी हो ना और आपके पास सुकून है, आप अमीर हो भाई, आप बहुत दुनिया के सबसे अमीर आदमी आप हो, मेरी जगह पे आके बैठो
ज़्यादा पैसा ज़्यादा टेंशन। बेशक।
अमीर होना पैसों से नहीं है।
तो आपको पैसा होना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, पैसे से नहीं है। आप सुकून, आपके घर वाले खुश हैं आपसे, आपके बीवी बच्चे खुश हैं, आपको और क्या चाहिए ज़िंदगी के अंदर
अच्छा, बीवी बच्चों से एक सवाल है जो एहसन ने एक्चुअली इधर लिखा हुआ है, शादी क्यों नहीं करी?
यार।
हंसे, ये मुस्कुराहट आई।
<laughs>
यार शादी इसलिए नहीं करी यार कि कोई शादी वाली मिली नहीं, तो किससे करता शादी।
शादी वाली नहीं मिली।
हाँ
नहीं देखें, नौजवानी में तो बहुत से लोगों ने, मतलब बहुत से लोग, मतलब हम सब ने
तुम
यार असल में नहीं यार, बात ये देखो कि हर औरत से ना शादी नहीं की जा सकती।
अच्छा, तो जल्द इरादे हैं आप, इरादा कोई है?
शादी वाली लड़की जो होती है चार से की जा सकती है, पांचवी हर औरत से नहीं की जाती, चार से करी जा सकती है।
चार से करी जाती है, चार से करी हर औरत से नहीं करी, चार से करी जा सकती है।
और वो चार मिलने में, चार में एक भी ना आजकल मार्केट में बहुत कम है, जिससे शादी करके जो आपसे गुजारा कर सके, आपके साथ आपकी इज्जत कर सके, आपके साथ रह सके।
हम्म। आपके साथ रह सके।
देखो ये अप्स एंड डाउन है, आज मैं यहाँ पे बैठा हूँ, कल मार दिया जाऊँ, अगर मेरे पीछे मेरी बीवी और बच्चे हों तो मुझे एटलीस्ट ऐसी औरत से शादी होनी चाहिए जो पता चले कि संभाल लेगी।
हम्म।
सही है, ऐसा ना हो कि भाई वो नीलाम हो जाएगी। समझ रहे हो, इस मुल्क के अंदर तो यही हिसाब किताब है ना, जो मारे जाते हैं उनके घर क्या होता है, नीलाम हो जाते हैं ना सब।
हम्म।
तो बात यह है कि इस तरीके की आज तक कोई मिली नहीं तो इसलिए हुई नहीं। जब होनी होगी तो देखेंगे जब मिलेगी।
कोई जल्द इरादा हो, कुछ इरादा हो, इरादा भी नहीं करा अभी तक, जब नसीब में।
नहीं, जब इरादा होगा तो खुद मिलती है, इरादा विरादा खुद ही हो जाता है भाई, जब कोई सही मिलती है।
अच्छा, हेल्पिंग विद फहाद के पीछे क्या स्टोरी है ये?
यार जब हम 1.5 साल, बहुत ज़्यादा 1.5 साल हुए इसको तो काम करते हुए, इतना ज़्यादा काम नहीं किया हमने यार। 1.5 साल में जब हम पुलिसिंग कर रहे थे ना, सारे पुलिस वुलिस का काम कर रहे थे, वहाँ से जब हमारा काम बर्डन कम हुआ तो हमने बोला कि हम सोसाइटी के दूसरे सेगमेंट्स को भी टारगेट करते हैं। तो हमने सोशल वर्क करना शुरू किया, लोगों के मैटर्स, लोगों के ज़्यादा बड़े नहीं, छोटे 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 से मुराद ये कि किसी का इलाज करा दिया, किसी को गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अकोमोडेट करा दिया, किसी को राशन डलवा दिया। सही है, मतलब ऐसे हैं कि 30-40 घराने ऐसे हैं कि अभी हमें महीने उनको राशन देना होता है।
मतलब it's like NGO.
सही है, हाँ, it's like NGO social work. और फिर उसके अंदर यह है कि फ्री फूड ड्राइव कर दी अभी कि रात को खाना, जून के पूरे महीने हमने पूरी रात खाना बांटा है,
अच्छा माशाल्लाह,
माशाल्लाह,
उसकी वीडियोज़ हैं हमारी सारी, हमने बांटा है खाना जगह जगह पे, मीडिया कवरेज भी हुई है, बहुत अच्छी कवरेज भी हुई है। बांटा हमने आयशा मंजिल पे, नागन पे, इधर उधर गुलशन में। अब ये है कि यार वो इसलिए किया क्योंकि वजह ये थी कि मज़ा नहीं आ रहा था, सुकून से बैठे हुए मज़ा नहीं आ रहा था, बोला कोई काम करते हैं, तो ये काम शुरू कर दिया फ़िलहाल।
तो अभी माशाल्लाह ये रनिंग में है अभी ये।
हाँ, ये रनिंग में ही अपना अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, आज भी खाना बांट के आ रहे हैं, सब कुछ कर करा के आ रहे हैं।
किस नाम से चलते हैं?
हेल्पिंग विद फहद
हेल्पिंग विद Fahad,
helping with Fahad.
पूरा जो है वो सारा सेटअप जो है ना वो पूरा मीडिया पे भी काफ़ी चैनल्स ने उसको कवर किया, रिपोर्ट्स चलाई, ये सारा हुआ। टाइम हर चीज़ मांगती है, टाइम लगाया तो बस फिर हो जाता है।
अच्छा फहद भाई, आपके कोई गोल्स, कुछ ऐसे गोल्स हो कि विद इन 5 इयर्स आप आपको अपने आप को इस पोजीशन पे देख रहे हैं, इस ओहदे पे देख रहे हैं, इस इदारे के साथ देख रहे हैं?
यार टोटल अनप्रेडिक्टेबल है फ्यूचर, टोटल अनप्रेडिक्टेबल है
अच्छा, आपने कुछ ना कुछ तो गोल सेट करे होंगे कि मैं इस रास्ते को अपनाता हूँ। वो तो खैर अनप्रेडिक्टेबल है और किसी को पता नहीं है,
यार। बताऊं क्या, रास्ता मैं कोई भी अपना लूँ, पता नहीं कि मैं वहाँ पहुँचूँ या ना पहुँचूँ, ऐसी एक अलग चीज़ है।
वो तो एक अलग सी बात है, मगर रास्ता तो अपनाना पड़ता है।
रास्ता अपनाना है, देखो अभी क्या बैठती है, कहाँ पे बैठती है सारी जाके कहानी है। कोशिश है देखो कि हो सकता है कि पुलिस में हमें दोबारा कोई कंट्रोल मिले, ऐसा हो सकता है आने वाले वक्त में।
हम्म। हम्म।
और ये भी हाँ
आप पुलिस से माशाल्लाह बहुत इंस्पायर्ड है, मतलब वो पुलिस से नहीं आया तो जो एक ओहदा है ये पुलिस का ये है।
हाँ, मतलब वो उससे काम जहाँ आता है ना कंट्रोल वाला, उससे।
हम्म।
अच्छा, अब दूसरी चीज़ ये है कि बार एग्ज़ाम के लिए मैं एनरोल्ड हूँ, बार एग्ज़ाम दूंगा बैरिस्टर बनने के लिए, वो एक अलग चीज़ है।
हम्म। माशाल्लाह, नाइस नाइस।
अगर वो दे दिया तो एक अलग राह है अलग। लेकिन ये है कि मेरा अपना अगर मुझे 2-3 रास्ते हैं कि जहाँ चलना पड़े जहाँ चले जाएँ।
मतलब दो तीन रास्ते हैं जहाँ अल्लाह ताला अल्लाह ताला ले जाए।
वैसे भी अभी सारे काम ही कर रहे हैं ना, टीचिंग भी कर रहे हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, लॉयर भी हैं, सब कुछ कर ही रहे हैं ना। तो आगे चल के भी जो है वो देखना है कि इसको किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं, और अगर कंट्रोल प्रॉपर मिलेगा तो ही मैं कंट्रोल लूँगा किसी चीज़ का, नहीं मिलेगा तो फिर मैं बोलूँगा कि आप ही रखें इस कंट्रोल को भी भाई, हम नहीं कर सकते, क्योंकि जो बना बनाया नाम है वो ख़राब तो नहीं कर सकता ना आदमी।
पाकिस्तान का फ्यूचर तो <clears throat> खैर हम भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, अल्लाह पाक आसानी करे, लेकिन एक आम शहरी के होते हुए आम शहरी का कितना रोल है कि वो इस मुल्क की बेहतरी के लिए अपना मतलब इम्पैक्ट थोड़ा बहुत जो भी आपको समझ आता है कि करना चाहिए।
अपार्ट फ्रॉम इदारे, एक इंसान, एक सिटीजन के लिए क्या रोल है?
यार आम सिटीज़न जो है ना, देखो बताऊँ क्या, इतना नफ्सा नफ्सी का दौर है इस वक्त कि इस वक्त जो हालात मुल्क के हो रहे हैं ना, उसमें से आधे से ज़्यादा कौम हो गई नफ्सियाती। अभी तुम कहीं पे भी चले जाओ, लड़ाई झगड़ा होना ना 2 मिनट में हो जाएगा किसी के साथ भी। सब ऐसे तपे हुए बैठे हुए होते हैं ना कि अभी किसी ने हाथ लगाया और वो फड्डा शुरू।
हकीकत है।
बात यह है कि आम आदमी बेचारा इतने मसले मसाइल में पिस गया है, फंस गया है कि वो बेचारा कहता है कि यार मैं क्या क्या करूँ, मैं घर आऊँ, घर पे आके बेगम की सुनूँ, ज़रूरतें पूरी करूँ, सब कुछ करूँ, उसके बाद भी जो है वो लान तान सुनूँ, समझ रहे हो। तो इतना मामलात इतने ख़राब हो गए क्योंकि महंगाई ने लोगों को ख़त्म कर दिया है, लोगों को ख़त्म कर दिया है।
कमर तोड़ दिया।
अब वो महंगाई इस किस्म की है कि वो किसी के कंट्रोल में आ ही नहीं रही है, सब कुछ अनप्रेडिक्टेबल चल रहा है। ये मुल्क तो अल्लाह वास्ते चल रहा है भाई, इसको चलाने वाला कोई भी नहीं है, ये अल्लाह चला रहा है बस।
अच्छा फहद भाई, आपकी नज़र में कोई ऐसी थ्योरी या कोई ऐसी स्टोरी I हो, मतलब बड़ी दर्दनाक स्टोरी के मतलब आप भी उसको सुन के आपका भी दिल थोड़ा सा वो हो गया होगा, कोई ऐसी स्टोरी आप बताना चाहें कि मतलब ये बहुत ऐसी स्टोरी है कि दिल बड़ा ख़राब हुआ है ये सुन के यार कि इस बेचारे के साथ ऐसा हो गया, ऐसा हो गया।
आप भी मतलब आपको आपके हो गया यार ये तो बहुत ज़्यादती हो गई,
कोई ऐसी स्टोरी हमारे व्यूअर्स के लिए?
यार दिल वो नहीं, मैं वो आपसे एक जिक्र कर रहा था ना, वो दूसरी स्टोरी का, वो थी चाइनीज़ वाली।
हाँ,
भाई असल में हुआ ये कि एक दिन हमारे एक दोस्त साहब हैं, उनके गैराज पे जो है ना वो एक चाइनीज़ साहब आए गाड़ी बनवाने के लिए। चाइनीज़ साहब ने क्या किया कि उन्होंने गाड़ी जो है ना वो बनवाई और बोला मैं घर ले जाके पैसे देता हूँ बंदे को। घर ले जाके उन्होंने बंदे को बंद कर दिया, बोला पैसे वैसे भी नहीं है, गाड़ी सही नहीं बनाई, ये नहीं किया वो नहीं किया।
बंद कर दिया। अच्छा,
अब उस बंदे ने ना मुझे फ़ोन किया, बोला यार फहद भाई वो इस तरह चाइनीज़ ले गया। मैंने कहा अब चाइनीज़ के ख़िलाफ़ पंगा कौन लेगा भाई, वो
तो हमारे भी बाप हैं।
ये तो एक अलग
तो हमारे मुल्क में इस वक्त बहुत पावर में।
हाँ,
खैर SSP साहब थे उस टाइम, SSP Shiraz Nazir, इस वक्त इंटेलिजेंस ब्यूरो में है वो, SSP south थे वो।
<laughs> बहुत पावर में।
मैंने उनको बोला, मैंने कहा वो चाइनीज़ इस तरह बंदा उठा के ले गया ये हो ना। उन्होंने पुलिस भेजी, बंदा रिकवर करा के ले आया, चाइनीज़ को उठा के ले आए।
अच्छा, उन्होंने डायरेक्ट भेज दी पुलिस और उनको ये पता था कि चाइनीज है।
हाँ उन्होंने भेजी, हाँ चाइनीज़ है, उन्होंने भेजी, थाने लेके आए। तो वो चाइनीज़ ने भी ना फेसबुक पे हालात अपडेट्स पे जिस ग्रुप पे सारे मामले चल रहे थे उस पर स्टेटस लगाए चाइनीज़ लैंग्वेज में,
अच्छा, हालात अपडेट्स में जाके उसने खुद लगाया।
खुद लगाया।
अच्छा, उसको इतना पता था कि इधर हालात वालात अपडेट चलता, और चाइनीज में जाके लिखा।
उसको पता था कि यहाँ मेरे साथ कार्रवाई, चाइनीज़ में जाके लिखा, उसको ट्रांसलेट करके लोगों ने उसको जो उसकी लान तान शुरू की थी कि भाई अपने मुल्क जा।
उसने लिखा क्या वैसे?
उसने लिखा कि police took me, he take my money, हाँ I don't like cookies, ये वो police offered me cookies, ये वो, मतलब इस तरह की बात जो है ना।
उस चाइनीज में? अच्छा अच्छा, I don't like cookies. अबे उसको बोल तुझे, तू तो खुश नसीब है कि तुझे कुकीज ऑफर हो रही है थाने में।
कुकीज़ दी है, कुकीज़ ऑफर दी थाने में। बात ये है कि वो असल में ये था कि उसको भी चाइनीज़ को पता था कि यहाँ से काम हुआ है मेरा ख़राब, हालात अपडेट से ये मेरे पीछे लगे हैं।
अच्छा, उसको लग रहा होगा कि मैं फॉरेनर हूँ, मैं हालत अपडेट्स पे डालूंगा तो मुझे सपोर्ट मिल जाएगी।
नहीं नहीं नहीं, वो ये उसको पता चल गया था कि यहाँ पे स्टेटस लगा है जिसके बाद मेरे खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई की है। तो हमारे पास आई यहाँ से, तो फिर हमने एसएसपी साहब को दी, तो वो इस तरीके से वो मोहसिन ने हमसे कांटेक्ट किया, तो इस तरीके से जो है वो छूट गए थे बंदे ने छुड़वा लिए थे, पैसे भी ले लिए थे चाइनीज से, पैसे भी लिए वापस भाई, पैसे भी लिए, वर्कर को पैसे भी दिए।
फिर वो छोटे, अच्छा मतलब उसको वर्कर को पैसे भी दिए, उस वर्कशॉप वाले को।
बदमाशी बिला जगह है, पाकिस्तान है चाइना थोड़ी है भाई, जो करना है करो अपने मुल्क में जाके करो, यहाँ नहीं चलेगा।
यहाँ नहीं करो।
वो यहाँ के लोगों ने जो उसको लान तान किए कि अपनी
अच्छा ये यहाँ पे ये अच्छा है, एक का जब कोई आ जाता है तो यहाँ पे और यहाँ पे एक अच्छा फुल गालियाँ वालियाँ, फुल हालत अपडेट्स हैं।
बाहर का कोई आ जाए तो यहाँ वाले उसको बर्बाद कर देते हैं। बहुत ज़बरदस्त, बहुत किस्म की ऐसी गालियाँ कि किसी ने सुनी भी नहीं होंगी, जो उसको इंग्लिश में लड़कों ने लड़कियों ने सब ने मिल बांट के दी हैं।
<laughs>
कितना पुराना पोस्टर अगर मिल जाए तो यार स्क्रॉल करके निकालना है यार।
यार वो ग्रुप ही गायब कर दिया ना फेसबुक ने, हालात अपडेट्स का
हालात अपडेट बंद हो
हाँ हालात अपडेट्स तो
वो ग्रुप
गया, हालात।
गायब ही हो गया है।
ही गायब कर दिया। 3, 4, 4, 5 साल पुरानी बात है, 4-5 साल पुरानी बात, बहुत बहुत एक्टिव ग्रुप था।
काफ़ी एक्टिव ग्रुप था, काफ़ी अच्छा ग्रुप था।
तो उसको गिराने वाले भी खैर हुकूमती इदारे ही थे जो उसको हटाया ना, उनको मसले मसाइल ज़्यादा थे उससे।
अच्छा आप तो माशाल्लाह जिस तरह सोशल एक्टिविस्ट है तो आपका तो कराची में घूमना पूरा दिन ही घूमना लगा रहता होगा। कराची की टॉप 5 बिरयानी आपकी नज़र में?
यार टॉप 5 बिरयानी, यार मैं जो बिरयानी खाता हूँ वो खाता हूँ गाजी फूड्स की।
गाजी फूड
हाँ वो तारिक रोड वाला भी है और ये अपना जौहर में भी है, जौहर और गुलशन, वो हमारे जानने वाले का, इसलिए हम वहाँ से खाते
ये तारिक रोड वाली है। अच्छा जाने।
चलो नंबर 1 पे वो आ गई।
हैं। और दूसरी मतलब मेरे लिए तो वही है, मेरे जानने वाले की, इसलिए, वरना दरबार डिस्को बेकरी,
अच्छा भाई यूनिक नेम्स आ रहे हैं दरबार।
हाँ दरबार डिस्को बेकरी पे है दरबार ना, वहाँ की अच्छी बिरयानी है।
नए सुनने में आ रहे हैं कुछ।
स्टूडेंट सब खाते हैं, लेकिन अब स्टूडेंट का टेस्ट वैसा मज़ा नहीं आया, वैसा है वैसे भी है, लेकिन ये है कि बस स्टूडेंट एक ब्रांड है।
वो तो खैर अब नहीं।
अच्छा वो टेस्ट चेंज हुआ ही नहीं कभी।
हाँ वो टेस्ट कभी चेंज हुआ ही नहीं, वो खाने का दिल करे तो वहाँ।
हाँ वो अभी भी उनका टेस्ट वैसा ही है, बट बहुत नए नए आ गए हैं डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट के साथ, तो अब उनकी वो चार्म नहीं रहा।
हाँ हाँ हाँ, वो बाकी नॉर्थ की साइड चले जाओ तो वो अल्लाह वाले की बिरयानी मशहूर होती है वहाँ पे, आसिम अल्लाह वाला है शायद कोई है, यहाँ पे भी बना है, यहाँ पे भी बना है, यहाँ पे भी है, वहाँ पे भी मेन वहाँ पे भी है, वहाँ की भी अच्छी बिरयानी है।
अल्लाह वाला तो यहाँ पे भी है नहीं, खुदादाद कॉलोनी पे, उसकी अच्छी बिरयानी है।
और अब तो बिरयानी हर कोई बेचता है, तो मुझे जो है ना वो बस ये है कि यार कोई भी मिल जाए बिरयानी किसी की भी हो, नंबर 1 ही है।
बस नंबर 1 ही है।
भूख लगते टाइम तुम्हें किसी की भी बिरयानी मिल जाए वो नंबर 1 है, चाहे वो ठेले पे क्यों
नंबर 1 ही है।
हाँ गरम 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 धुएं के साथ जो।
ना मिल रही हो, ठेले पे क्यों ना मिल रही हो, नंबर 1 वही है।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही।
अभी रात के 3 बज रहे हैं, सुबह 6 बजे ईद की नमाज है, गाय काटनी है।
अभी गाय काटनी है
कल का आपका क्या प्लान है?
कहाँ है गाड़ी?
यार, बस कुर्बानी है, कुर्बानी करने के बाद तो तुम्हें पता है सब सो रहे होंगे।
<laughs> नहीं सब नहीं सो रहे
तो यहाँ
कुर्बानी
होंगे, कुछ गोशी बांट रहे
से डायरेक्ट ईद। <laughs>
नहीं, गोश्त बांटने के बाद ही ना सब जाके सो रहे होंगे, और क्या होगा, यही होगा।
होंगे। अच्छा फहद भाई टॉप 5 विश लिस्ट के मतलब कभी हो गया यार मरने से पहले यार ये 5 काम होते हैं यहाँ, एक दो दो तीन, ये ज़रूर करना है ज़िंदगी में
ये करना है जिंदगी में,
यार ये बड़ा खतरनाक सवाल किया है तुमने।
यार, ये
पहाड़ चढ़ना है, K2 पहाड़ चढ़ना है, कुछ इस तरह का कोई विश लिस्ट।
नहीं यार मैं बताऊं क्या, मैं ये चाहता हूँ, पहली विश लिस्ट मेरी ज़िंदगी में ये है कि मैं ज़िंदगी में एक दिन ये सोचूं बैठ के कि आज सुकून है ज़िंदगी में, कभी टेंशन, अब टेंशन है ख़त्म।
टेंशन ही खत्म।
वैसे ऐसा हो नहीं सब,
ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा हो नहीं सकता।
यार मेरी तो विश लिस्ट है ना यार, मैं चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में ऐसा हो, ठीक है।
ये विश लिस्ट है जो सही है।
मैं ये चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आए कि मैं आज बोलूँ यार अब स्ट्रगल ख़त्म हुई, ये लाइन ऑफ फायर ख़त्म हुई, अब ज़िंदगी में सिर्फ सुकून है और कुछ नहीं है, टेंशन नहीं है अब कोई, सही है।
स्ट्रेस फ्री।
अब सिर्फ मैंने बैठ के सुकून से रहना है, ठीक है। वो दिन नहीं आया अब तक, 11 साल की उम्र से आज तक मुझे ये दिन सोचते हुए होगा, वो दिन नहीं आया। कहीं ना कहीं से स्ट्रगल आई जाती है बीच में, ठक ठक ठक, सही है यार। दूसरी विश लिस्ट ये है कि मैं चाहता हूँ कि जो है मैं बाहर चला जाऊँ कहीं फ़िलहाल,
पाकिस्तान से
पाकिस्तान छोड़ के, पाकिस्तान छोड़ के चले जाऊँ या कहीं अच्छा घूम फिर के आ जाऊँ?
हाँ फ़िलहाल कुछ टाइम के लिए, घूम फिर के आ जाऊँ कुछ टाइम के लिए। अभी तक गया नहीं हूँ मैं इतना दूर, कहीं नहीं जाना चाहता वैसे यार।
कहाँ जाना चाहते हैं?
देखो अब मुमकिन तो है कहीं अभी लंदन जाने का है, देखो अगर चले गए तो चले गए,
कहीं नहीं से।
अरे माशाल्लाह, नाइस नाइस।
बस वहीं चले जाएँ,
और घूम के वापस आना है ना?
घूम के अगर वापस आ जाए तो आ जाए, मौका मिला मैं नहीं आने का,
अच्छा भाई सब छोड़ दूंगा, बस जाऊंगा यहाँ से।
अच्छा भाई सोशल एक्टिविस्ट
तो कहाँ का सोशल एक्टिविस्ट कहाँ गया यार इस सारी में?
वापस नहीं जाऊँगा। हेलो भाई, अब देखो मेरी विश लिस्ट है ना, ये
ये टीजर में नहीं, ये
अच्छा चलो, अच्छा आप विश लिस्ट के बारे में बात कर रहे हैं।
मेरी विश लिस्ट है, विश लिस्ट है ना ये, असली हकीकत में दूर है, हकीकत से दूर है, विश list है ये।
Okay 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 okay. तो इसके साथ साथ आज का जो हमारा ये पॉडकास्ट है, it is sponsored by JY Farm House. JY Farm House is located Memon Goth के पास, मेमन गोट में लोकेटेड है। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप JY farm house का नंबर और उनकी ईमेल देख सकते हैं।
और बड़े बड़े मतलब बहुत काफ़ी कैपेसिटी है, 600 500।
यस, इस फार्म हाउस की जो ख़ास बात है वो ये है कि ये it's very new farm house और ये उन लोगों के लिए बेस्ट है जिन लोगों के कॉर्पोरेट इवेंट्स या इवेंट्स के लिए स्पेस चाहिए। JY farm house के पास कुछ सीटिंग कैपेसिटी है, तकरीबन 600 to 800 people can easily cater there. तो do contact JY farm house. Eid के बाद काफ़ी गर्मी आ रही है, तो I hope people needs to go.
अगर हमारे रेफरेंस से करेंगे तो थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी शायद मिले।
आप अगर JY farm house को कॉल करें और बोलें कि हम कॉल कर रहे हैं on the behalf of Encyclomedia के रेफरेंस से, तो इंशाअल्लाह आपको डिस्काउंट मिले। तो वापस आते हैं पॉडकास्ट की तरफ। तो लाला भाई, फहद भाई,
अच्छा फहद भाई, दो आपने, दो हो गई, तीसरी
दो हो गई, तीसरी बड़ी खतरनाक है यार।
लंदन,
बोल दें बोल दें बोल।
है?
आप कोई और सी कंट्री होगी।
नहीं नहीं नहीं, कंट्री वंट्री नहीं यार। तीसरी है कि मैं चाहता हूँ इंडिया देखना, मैंने इंडिया कभी देखा नहीं।
मुझे ये मेरी भी है, ये मेरी भी है, ये मेरी है।
यार वैसे ये मेरी भी ख्वाहिश है, ऑनेस्टली ये मेरी भी ख्वाहिश है इंडिया देखना।
आगे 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 मैंने भी तीसरा नहीं बताया ना ये,
अच्छा
अच्छा, वहाँ क्यों जाना क्यों चाहते हैं?
रवीना टंडन से मिलना मुझे बचपन से पसंद है ना यार, मैं छोटा होता तब से पसंद है मुझे, तब से पसंद है।
अरे यार <laughs>
अबे तो तुम्हारी नहीं होगी, वो अपने हिसाब से बता रहे <laughs> यार।
हर किसी की अपनी होती है, मैं अपनी विश लिस्ट बता रहा हूँ भाई।
तो नहीं,
अच्छा मुझे लगा,
मैं क्या मतलब वहाँ जाके भी ये पुलिस का काम शुरू कर दूँ क्या आगे?
रवीना टंडन
इधर इतने बड़े बड़े डाडे बुड्ढे देखने को मिलते हैं वहाँ पे।
अच्छा रवीना टंडन से मिलना
रवीना टंडन पसंद है मुझे।
नाइस यार, अच्छी चॉइस है।
नहीं। अच्छा आपकी आप भी बहुत ज़्यादा पसंद है आपको।
हाँ हाँ हाँ, क्यों मतलब पसंद है, बस पसंद है यार, सब किसको पसंद नहीं होगी भाई, वो
Nice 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 nice.
तुम्हें कौन पसंद है?
किसको पसंद नहीं होगी।
एक्ट्रेस वगैरह में
नहीं, कोई भी इंडिया में, मतलब हाँ एक्टर्स ऑब्वियस, हर किसी को तो नहीं जानते होगे।
यार, हाँ यार,
यार अब तो सारी बेकार है, अब तो सारी बेकार है।
<laughs>
वो पुरानी वाली लाटी थी अच्छी बस, जो आई उतरी थी, अब सब बेकार बेकार माल है सब।
अच्छा, और <laughs> बेकार माल है।
<laughs>
खैर, और आगे विश लिस्ट।
चौथी आपकी विश लिस्ट।
चौथी विश लिस्ट है कि शायद ऐसा साहब की तरह गाड़ी चलाना।
वो कैसे चलाते थे? फुल।
हवाई जहाज़ की तरह जाती थी गाड़ी भाई, वो चलाते थे
अच्छा,
Zoom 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 zoom.
वर्दी पहन के, वो इस तरह रोड से गुजरती थी तो पता चलता था कि कोई गुजर रहा है रोड से।
अच्छा, कोई गुजर है।
वैसे गाड़ी चलानी हो,
और फिर वो गाड़ी भी हो, नंबर प्लेट भी हो,
पीछे से साथ उसके पीछे नंबर प्लेट भी हो, गाड़ी भी हो, और पीछे वो जो चल रहा होता पूरा
गाड़ी भी हो,
प्रोटोकॉल।
सेटअप लेके चल रहे होते थे पूरा, वो चल रहा होता, पता ही नहीं होता था सेटअप को कि साहब की गाड़ी किधर चली गई, आगे
सेटअप भी चल रहा हो, हाँ उसकी तो टॉर ही अलग, उसका तो
हाय।
पीछे घूमते हुए।
टॉर ही अलग है
अच्छा, प्रोटोकॉल का एक अलग ही मतलब मजा होता है, मतलब शायद।
हाँ, और उनको प्रोटोकॉल छोड़ के निकल रहे होते थे आगे, प्रोटोकॉल वाले बेचारे गरीब भगा भगा के मर जाते थे।
ना, एक ही अलग ही फीलिंग होती है कि मैं आगे जा रहा हूँ, पीछे ये गाड़ियां पे गाड़ियां ले रहे
<laughs>
हाँ, वो
हैं, बात ही अलग है।
अच्छा, आपने एक्सपीरियंस तो किया होगा वैसे ये प्रोटोकॉल का।
विश लिस्ट। हाँ, वो प्रोटोकॉल मैंने वो बहुत एक्सपीरियंस किया। जब भी तो बोलता था पीछे देख के, कभी कभार मैं अपने किसी दोस्त को बिठाता था प्रोटोकॉल में, तो ये बोलता था कि बेटा देख आज नमाज पढ़ने भी प्रोटोकॉल में आए हैं।
देख भाई की टोर दे।
हाँ
चले, आखिरी विश लिस्ट
आखिरी विश लिस्ट।
यार, आखिरी विश लिस्ट, अब सारी विश लिस्ट तो हो गई, देखो अब सब तो कर लिया। आखिरी विश लिस्ट ये है कि यार बस सुकून से मर जाए इज्जत से, और क्या है।
बस।
बस इज्जत की विश लिस्ट यही है कि सुकून से, इज्जत की किसी की मोहताजी के बगैर, और जब जाएं तो इज्जत से जाएं, इज्जत साथ लेके जाएं, इज्जत साथ लेके आए थे।
तो
इज्जत की मौत और इज्जत की ज़िंदगी दोनों बहुत
इज्जत की मोहताजी की मौत,
बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है।
यस, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आपकी विश लिस्ट।
हाँ
अच्छा फहद भाई, थोड़ा सा डेली रूटीन के बारे में बताएं कि डेली रूटीन क्या है।
यार, सुबह ये है कि सुबह आजकल तो छुट्टियाँ हैं, लेकिन जब काम होता है तो पर सुबह में अपना उठते हैं 9-10 बजे, और उसके बाद जो है वो सारे काम काज देखने के बाद अगर कहीं क्लास लेने जाना है क्लास लेनी है, क्लास लेके वापस आना है, फिर अपनी क्लास भी लेनी है जाके खुद भी पढ़ना है,
अच्छा।
पढ़ना भी है यार, ये सही है, पढ़ो भी पढ़ाओ
फिर अपना भी पढ़ना है,
पढ़ाओ
भी।
पढ़ाओ भी।
भी, फिर लोगों की खिदमत भी करो,
और फिर उसके बाद जो है वो सारे काम काज करने के बाद यार रात ऐसे हो जाती है पता भी नहीं चलता। 8 बजे से लेके रात 2 बजे तक का जो अभी का टाइम है ना, ये पता नहीं चलता बिल्कुल ज़िंदगी में, गोली की तरह जाता है बस बिल्कुल।
और सोने का टाइम?
सोने का टाइम कोई नहीं है,
कभी जहाँ मौका मिल जाए मतलब।
जब मिल जाए नींद आ जाए तो सो जाओ, नहीं मिले तो फिर जागते रहो, ये है।
ये रूटीन है।
काम आ जाए तो फिर लंबा जागो, ऐसा है
चले फहद भाई, लास्ट बट not least.
हमारा जो आखिरी सवाल होता है वो ये है, your today's experience with Encyclomedia, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस?
यार। बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा, बहुत ज़बरदस्त। तुम लोग मेहनत कर रहे हो, बहुत आगे जाओगे इंशाल्लाह।
अच्छा।
और ये है कि तुम लोगों ने स्टूडियो बहुत खूबसूरत बनाया, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने काफ़ी जगह पॉडकास्ट दिए हैं, लेकिन इतना खूबसूरत बहुत कम लोगों ने बनाया हुआ है, किसी ने इतना अच्छा नहीं बनाया हुआ।
अच्छा।
जब भी मैंने तुमसे आते साथ पूछा था इस पर खर्चा कितना किया तुमने, तो वो बहुत ज़बरदस्त बनाया है।
<laughs>
और ऐसे ही लगे रहो। और इसमें ये देखो यार, थोड़ा बहुत आदमी को लगता है कभी कभी कि मैंने बहुत टाइम लगा दिया, अब तक ग्रोथ नहीं हो रही है, नहीं हो रही, वो नहीं, लेकिन we never know कि किस दिन एक हिंट, एक पिन पॉइंट पे आपकी ग्रोथ जो है वो बहुत डबल ट्रिपल हो जाए।
डबल ट्रिपल हो जाए, बिल्कुल ऐसा ही है।
तो ये तो गेम ऐसे ही है, ऐसी पलटती है, ये अल्लाह के ऊपर है, ये
ये अब अल्लाह के
अल्लाह के लिए
अल्लाह के ऊपर है।
ऊपर है और हम कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह
हाँ, हो सकता है मेरे पॉडकास्ट पे तुम्हारे 4 मिलियन व्यूज आ जाएं पहले की तरह, इंशाल्लाह
इंशाल्लाह उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा,
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह उससे ज़्यादा।
तो इसी के साथ साथ आज का पॉडकास्ट हम यहाँ पे एंड करते हैं। उम्मीद है आप सबको पॉडकास्ट पसंद आया होगा और किसी भी किस्म की कोई भी हेल्प अगर आप लोगों को चाहिए हो, आप लोगों को लगता है कि fahad भाई उस चीज़ में आप लोगों को सपोर्ट कर सकते हैं, तो हमारे वीडियो के नीचे आप डिस्क्रिप्शन में fahad भाई के हैंडल्स देख सकते हैं। तो you people can contact Fahad भाई। कोई ऐसा इशू जो कि आपको लगता हो जिसमें आपको ज़ाती सपोर्ट चाहिए, कोई पर्सनल बेनिफिट ना हो, कि ऐसा इशू जिसमें कोई लॉ का प्रॉब्लम हो, कोई जिस तरह का प्रॉब्लम हो जिसमें fahad भाई आपको हेल्प कर सकते हैं, तो you people can,
तो वो ever ready, वो हमेशा ready.
Any time, any time.
Fahad bhai is always ready to help people, to serve the society, so you people can contact Fahad bhai। और इसी तरीके से encyclomedia hub को आप सपोर्ट करते रहें। Do share, like the video और इंशाल्लाह अगले पॉडकास्ट में मिलते हैं।
मिलते हैं।
Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह।